सर भोजन है,
भजन
भोजन भोजन भजन। अभी लाइव ना हो, अभी लाइव। एक फोन दे दो यार मेरे को, यार लॉक हो जाता है आपका।
अंकुर सर, अंकुर सर गेट बंद कर।
Hello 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 everyone, क्या हाल चाल है? हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? तो हम लोग लाइव हैं और संयम सर ने मेरे को आके अभी फ़ोन दिया ताकि मैं कमेंट चेक कर सकूं। तो स्वागत है आप सबका चाय की चर्चा पे चर्चा पे। तो आज हम लोग आए हैं prayas 2.0 की डी Dream TEAM आपके पास लेके। तो prayas 2.0 की क्लासेस 7 जून से शुरू हो रही हैं। iit jee 2024 का Dropper batch prayas 2.0 आ गया है और भारत की सबसे बेहतरीन टीम मेरे साथ यहाँ बैठी है। To my to my left is first of all physical chemistry लेने वाले फैजल सर, ऑर्गेनिक Chemistry लेने वाले पंकज सर और Physics के लिए Rajwant sir. To my right inorganic chemistry लेने के लिए राहुल सर और मैथ्स पढ़ाने के लिए सचिन सर। तो ये prayas की Dream TEAM हमारे साथ है prayas 2.0 की। 7 जून से क्लास स्टार्ट है iit jee 2024 के लिए। बैच का प्राइस है चौवालीस सौ रुपए। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट सूचना कि जिन किसी बच्चे ने prayas 1.0 को सब्सक्राइब कर रखा है, जिन भी छात्रों ने, बालक ने, बालिकाओं ने, जिन भी बच्चों ने prayas 1.0 ले रखा है, उन सभी के लिए खुशखबरी कि अगर किसी कारण से उनकी प्रिपरेशन स्लो हो गई, वो नहीं कर पाए, बैकलॉग हो गया, वो बीमार पड़ गए, घर में कोई बीमार पड़ गया, किसी शादी में चले गए, उनकी खुद की शादी थी वो बिजी हो गए, ऐसी कोई भी अगर बात हुई और तैयारी को आप फिर से शुरू करना चाहते हैं iit की तैयारी, तो आपको prayas 2.0 खरीदने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। prayas 1.0 के सभी छात्रों को prayas 2.0 का सब्सक्रिप्शन फ्री में दिया जा रहा है। इस बात पे तालियां हो जाए,
इस बात पे चाय हो जाए।
इस बात पे चाय हो जाए। तो आज जैसा कि माहौल है, चाय पे चर्चा है, तो चाय भी पियेंगे और बातें भी करेंगे। तो prayas 2.0 का लॉन्च आपके सामने, मेरा नाम अलख, आपका प्यारा Alakh Pandey आपके सामने भारत की सर्वश्रेष्ठ jee की टीम लेके मैं आपके सामने आ गया हूं। कुछ बातचीत करेंगे हम लोग। हमारे बहुत से छात्रों ने हमको कुछ सवाल पूछे jee के बारे में, अपनी तैयारी के बारे में, ड्रॉप लेना चाहिए कि नहीं, कैसे पढ़ाई करनी है, क्या सब्जेक्ट कैसे पढ़ना है, मेंस की तैयारी कैसे करनी है, एडवांस की तैयारी कैसे करनी है। हाँ, बिस्कुट नहीं है, बिस, बिस्कुट भी देना है ना, बिस्कुट भी खाएंगे। चाय है कि पानी?
सचिन सर यार बिस्किट लो यार।
बढ़िया है चाय, नहीं नहीं मजाक कर।
सबको बिस्किट दे दो।
तो prayas 2.0 की Dream TEAM मेरे साथ बैठी है। iit JEE 2024 dropper batch का ये लॉन्च है। सभी बच्चे हमसे जुड़ते जा रहे हैं, क्या हालचाल है और कहाँ पे है? अरे pw ऐप में है भाई, और pw की वेबसाइट पे भी है, है ना, W W W dot P W dot live पे भी क्लासेस चलेंगी और pw के मोबाइल ऐप पे भी। और ये शिक्षक जो अभी आपको चाय पीते और बिस्कुट खाते दिख रहे हैं, वो बैच में धुआंधार आपको पढ़ाएंगे भी। अब बिस्किट भी आ गया, बहुत बहुत शुक्रिया। तो prayas 2.0 की क्लासेस शुरू हो रही है 7 जून से। और फिर से एक और सूचना, अभी अभी मेरे पास एक और सूचना आई है कि जो बच्चे prayas 2.0 को सब्सक्राइब करेंगे उन सभी को prayas 1.0 का सब्सक्रिप्शन भी फ्री में मिलेगा। तालियां। तो अगर मैं मोटा मोटा बात करूं तो prayas 1.0 जिन बच्चों ने भी सब्सक्राइब कर रखा है और किसी कारण से उनकी तैयारी अच्छी नहीं चल रही है या कुछ परेशानी आई, तो उनको एक दूसरा मौका जीवन ने फिर से दिया है, pw ने भी दिया है और सिस्टम ने दिया है। वो ये है कि उनको prayas 2.0 फ्री में सब्सक्राइब होगा, पर इसके लिए लगेंगे 48 घंटे। तो अगले 2 दिन के अंदर, within next forty-two, 48 hours, all of you who have subscribed prayas 1.0 will get free access to prayas 2.0, जहां फिर से नए सिरे से jee की तैयारी शुरू होगी मेंस और एडवांस की। बैच का प्राइस 4400 है और ये prayas 1 को 2 और 2 को 1 मिलने की सुविधा अगले 7 दिन तक ही मान्य है। तो अगले 7 दिन तक जो बच्चा prayas 2.0 को सब्सक्राइब करेगा उसको prayas 1.0 भी मिलेगा। हमने अपने बालकों बालिकाओं से बात की और उन्होंने कुछ बहुत ही अहम सवाल मुझसे पूछे हैं, टीम से पूछे हैं, और उन सवालों का जवाब देने के लिए शिक्षकगण यहाँ मौजूद हैं। तो सर्वप्रथम सवाल को मैं हवा में उछालता हूं अपने लेफ्ट साइड में, और पहला सवाल है, थोड़ा बिजी कर दिया चाय वाय से। पहला सवाल है, हाँ चाय का कप क्या, तो पहला सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक मिनट चाय पी ली जाए भाई, बड़ी बेहतरीन चाय थी, बिस्किट बाद में खा लेंगे बिस्कुट। तो रख दिया, हमको लगा आप खा लो, खा लोगे आप, कोई बात नहीं। तो हाँ भाई है संभाल के, तो बड़ा बढ़िया सेटअप बना के दिया है। तो सबसे पहला सवाल जो आया है प्यारे बच्चों वो ये है कि आ, नेहा करके एक बच्ची है, उसने सवाल पूछा है और ये सवाल बहुत से बच्चों का होगा कि मेरे इस बार 50 से भी कम नंबर आए, 50 परसेंटाइल से भी कम परसेंटाइल आई, क्या मैं 99 परसेंटाइल ला सकता हूं, क्या मैं ड्रॉप ले सकता हूं, क्या इस बैच में आप बेसिक से पढ़ाएंगे? तो क्या 50 परसेंटाइल इस ईयर आए हैं तो क्या अगले साल 99 परसेंटाइल आ सकते हैं? तो इसका मैं एक डेटा अभी दे देता हूं कि लास्ट ईयर हमारे बैच के आर्यन करके एक बच्चे थे, बहुत ही होनहार बच्चे थे prayas के, उनके लास्ट ईयर 37 परसेंटाइल आए थे। तो आर्यन बच्चे के लास्ट ईयर 37 परसेंटाइल आए थे, prayas के स्टूडेंट थे, इस ईयर उनके 98 परसेंटाइल आए हैं। तो क्या ये मुमकिन है? तो ये मुमकिन है, मैंने डेटा से बताया। पर क्या आपको ये करना चाहिए, क्या ये पॉसिबल है? तो माइक सबसे पहले मैं हैंड ओवर करना चाहूंगा to my left Faizal sir को।
Thank you sir. आप देखिए बेटा बड़ा क्लियर है, जिस बच्चे ने भी ये डाउट, हालांकि सर बता रहे हैं बहुत सारे बच्चों ने डाउट पूछा है, बहुत क्लियर है कि आ, सब कुछ कोशिश के ऊपर डिपेंड करता है। आप बता रहे हैं आपके 50% नंबर आते हैं, 50 परसेंटाइल स्कोर आया और आप, आप ये चाह रहे हैं कि आपके नेक्स्ट अटेम्प्ट में आपको 99 परसेंटाइल या इससे अच्छा स्कोर मिल जाए। उसके लिए बिल्कुल सीधी सी बात है, 50 परसेंटाइल इसलिए आया बेटा क्योंकि मेहनत कम थी। मैं अपने क्लास में हर बच्चे को यही चीज समझाता हूं, कोशिश कर हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा। अगर आप कोशिश ही नहीं करेंगे तो आपको कभी भी कुछ भी नहीं मिलने वाला। तो अगर आप ये कहते हैं कि मेरे 50 परसेंटाइल स्कोर आया, जैसे सर ने भी बताया, ऐसा बहुत सारे डेटा है, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनका स्कोर पहले अटेम्प्ट में काफी खराब था, बट कोशिश के बाद उन्होंने अपने, उन्होंने अपने स्कोर को बहुत ज्यादा बढ़ा लिया। इसलिए बेटा ये तो कंफर्म है। इनफैक्ट मुझे तो ऐसा लगता है जिनके स्कोर 50 परसेंटाइल या इससे थोड़ा आसपास था, वो शायद ज्यादा अच्छी मेहनत करना चाहते हैं, वो ज्यादा अच्छी मेहनत कर सकते हैं, उनके पास बहुत स्कोप है अपने परसेंटाइल को बढ़ाने का। तो अलख सर के सवाल का या जो तुम लोगों ने सवाल पूछा उसका जवाब यही है, बहुत सारा डेटा ये कहता है, ये प्रैक्टिकली फीजिबल है और ये सच है कि जिनके स्कोर खराब थे पहले अटेम्प्ट में, वो अपने अगले अटेम्प्ट में अपने स्कोर को बहुत ज्यादा अच्छा कर सकते हैं। जी सर।
आ, एक चीज बहुत बेसिक सी है कि जो 50 परसेंटाइल के आसपास बच्चा है ना, हमें Dropper में एक रिक्वायरमेंट होती है स्टूडेंट से, वो ये रिक्वायरमेंट होती है कि आप जो चीज पढ़ाई जा रही है उस पर मतलब फुल कंसंट्रेशन के साथ पढ़िए। नॉर्मली क्या होता है, Dropper का बच्चा ना पीछे से कंपेयर बहुत करता है, अरे यार मैंने उस किताब में तो ये पढ़ा था, मेरे नोट्स में तो ये था। जितना आप खाली होके आओगे दिमाग से उतना ही हमारे लिए बेटर है कि हम ढंग से एक बार प्रॉपर वे में कोई चीज आपके दिमाग में फीड कर पाए, आपके लिए उतनी ही इरिटेशन कम होएगी। तो ये आपके लिए एडवांटेज है। एक अगर देखा जाए तो एक एडवांटेज के फॉर्म में भी आप यूज कर सकते हैं कि यस, जो भी सर मेरे को बताने वाले हैं उसको अब मैं बिल्कुल डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर पाऊंगा, कोई क्लैशेस नहीं होंगे। क्योंकि ट्वेल्थ क्लास के बच्चे के साथ क्या होता है कि वो नई बार एक चीज पढ़ रहा होता है तो वो अच्छे से अपने दिमाग में सेट कर लेता है। Dropper के साथ एक हमेशा एक फाइट रहती है कि यार मैंने वो क्वेश्चन किया था, वहां तो ये फॉर्मूला नहीं लग रहा था, सर ने ये पढ़ाया, ये कहीं यहाँ तो वैलिड है या नहीं है, तो उसके डाउट्स बहुत जल्दी बन रहे होते हैं डाउट्स में, ठीक है। तो आप अगर 50 परसेंटाइल पे हैं तो आप ये मान के चलिएगा कि आप बहुत सारी चीजें अभी भी एब्जॉर्ब कर सकते हैं और परसेंटाइल ग्रो करना अभी बहुत बड़ा रेंज है आपके पास।
तो एक और बड़ा अहम सवाल इसी सवाल से जुड़ा हुआ था और सचिन सर इसका आप जवाब दें टू माय राइट, कि सवाल ये पूछा है कि क्या आप बेसिक से पढ़ाओगे? बेसिक का मतलब क्या है, कहां से पढ़ाएंगे, कैसे कराएंगे?
अ, सर ये मतलब मेरे ख्याल से सभी लोगों के मन में रहता है कि जब हम बैच में एनरोल करेंगे तो शायद ऐसा माना के, मान के चला जाएगा कि हम Dropper हैं तो आपको इलेवन ट्वेल्थ आनी चाहिए। और शायद pw ग्रो किया उसका सबसे इंपॉर्टेंट कारण ये है कि बेटा हम लोग स्क्रैच से पढ़ाते हैं, मतलब बेसिक से इन द सेंस कि जो जो चीज़ आपके सामने बोर्ड पे लाई जाएगी उसको जब तक 99% लोग नहीं बोल देंगे कि हाँ क्लियर है, तब तक आगे नहीं बढ़ते। रिपीटेडली पूछा जाता है, सारे कॉन्सेप्ट कवर किए जाते हैं। और बेसिक का मतलब ये है कि आपको बस जो नॉमिनल गुणा भाग, जैसे सर ने बोला कि अंग्रेजी आनी चाहिए, एक वीडियो में मैं सुन रहा था, हाँ वो नॉर्मल ज्ञान होना चाहिए, उसके बाद में सारी जिम्मेवारी हमारी। राजवंश सर ने बोला कि खाली होके आइएगा, इट इज नॉट लाइक कि आप कुछ सीख के आओगे तब आपके ज़्यादा नंबर आएंगे, आप एकदम खाली होके आओ, सिखाना हमारी जिम्मेवारी है और जल्दी सीखोगे तब। और मैंने बहुत सारे लोगों को सुना है, मतलब मार्केट में भी अफवाह चलती है कि मतलब कोई पर्टिकुलर टीचर अपने लिए यूज़ करता है कि मैं तो एडवांस का टीचर हूँ। दिस इज समथिंग लाइक कि आप ग्राउंड फ्लोर या फर्स्ट फ्लोर बना ही नहीं रहे हो, सीधा बोले कि मैं मतलब कंस्ट्रक्टर हूँ, मैं सीधा टॉप का माला बनाता हूँ, तो ये तो बहुत ही मतलब वाहियात सी स्टेटमेंट है। तो जो भी आपके सामने टीचर्स हैं वो बेसिक से लेकर एडवांस तक धीरे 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 उसके ऊपर चीजें एक के ऊपर एक के ऊपर एक चीजें रखते जाएंगे। बस आपको क्या करना है, टीचर्स को फॉलो करना है। और, अ, हमेशा एक रियलिटी चेक अपने पास रखो। आप लोग ऑनलाइन हमें वहां से सुन रहे हो तो आपके पास कोई ना कोई मटेरियल जरूर होगा, pw का होगा या फिर आपने कहीं से खरीदा होगा, किसी ने इलेवन ट्वेल्थ में कहीं और कोचिंग की है, वो अब pw से जुड़ रहा है। तो आप जस्ट ये देखो कि सिलेबस या एक चैप्टर हमसे खत्म हुआ है, उसके बाद में मैं उस चैप्टर के 70% क्वेश्चंस कर पा रहा हूं कि नहीं। 70% टू 80% क्वेश्चंस आपके तुरंत सॉल्व होंगे, इस बात की गारंटी हमारी। अब हम चाहे बेसिक से पढ़ाएं चाहे कहीं से भी पढ़ाएं, आपसे सवाल सॉल्व होंगे, ठीक है। और द रियल आंसर इज कि बेसिक से ही पढ़ाया जाएगा, तसल्ली से आपको पढ़ना पड़ेगा।
तो ये तो भाई जवाब हो गया कि 50 परसेंटाइल से 99 आ सकते हैं कि नहीं आ सकते हैं, डेफिनेटली आ सकते हैं, पर उसके लिए क्या क्या करना है आपको शिक्षकों ने बताया। बेसिक से पढ़ाएंगे आपको सचिन सर ने पूरा बताया कि भाई ये तो कर ही नहीं सकते, आपकी सीधे एट्थ फ्लोर बना दो, फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर बनेगी तभी एट्थ बनेगी, है ना, और उसके पहले भी नीचे खोद के आपको बेसमेंट बनाना पड़ता है। तो बेसिक से ही पढ़ाते हैं, pw के अंदर सारे टीचर्स ने बेसिक से पढ़ाया है, यूट्यूब पे भी आपने देखा है। तो ये मत सोचो कि Dropper का batch है तो एकदम एडवांस से शुरू होगी, एडवांस के ही सवाल कराएंगे, बिल्कुल नहीं। ये मान के चलेंगे कि आपके मेंस में भी 50 परसेंटाइल ही आए हैं, 40 परसेंटाइल ही आए हैं, वहीं से शुरू करेंगे। और जितना आप दिमाग खाली करके आओगे उतना आपको फायदा होगा, उतना आपको ट्रस्ट होगा। मेरे साथ भी ये दिक्कत होती थी, मैं चार छः अलग अलग किताबों से पढ़ता रहता था और पूरे टाइम इधर उधर इधर उधर, यहाँ से ही पढ़ लूँ वहाँ से ही पढ़ लूँ, तो उससे कुछ होता नहीं है। कुछ चैप्टर बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं, कुछ चैप्टर एकदम छूट जाते हैं। तो इस तरह की गलतियां मत करना कि एक ही चीज़ को 10 जगह से पढ़ रहे हो। अगर आप batch को सब्सक्राइब करते हो तो मेरा सिर्फ इतना रिकमेंडेशन है कि batch को डाई हार्ड फॉलो करना अच्छे से, और batch को डाई हार्ड फॉलो करना आसान नहीं होता है, मैं ये भी मानता हूँ, क्योंकि आपकी प्रत्येक दिन तीन-तीन क्लासेस होंगी, दो-दो घंटे की, तो पढ़ाई तो बहुत दमदार होती है। 6 घंटे की क्लासेस हो गई, फिर आपको उसकी डीपीपी मिलती है, फिर आपको होमवर्क करना होता है, हर संडे आपका टेस्ट लगा हुआ है, प्रत्येक संडे आपका every Sunday you have test, फिर आपका 2 मेंस का टेस्ट है, उसके बाद एक एडवांस का टेस्ट है, फिर 2 मेंस का टेस्ट है, फिर एक एडवांस का टेस्ट है। तो बहुत ही रिगरस शेड्यूल होने वाला है। पर किसने कहा था कि भाई iit क्रैक करना आसान है? तो ऑफकोर्स कंपटीशन ज़्यादा है, ऑफकोर्स आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। पर इसी बीच एक कमेंट भी लगातार आ रहा है और अगला सवाल भी यही है कि एक जो बच्चा होता है, एक तो हो गया जिसके 50 परसेंटाइल है या उससे कम है, 40 परसेंटाइल है, जो एकदम होप छोड़ रहा है, तो आपने कहा नहीं वो भी होप रख सकता है अगर वो सच्चे मन से, सच्ची प्रॉमिस से और कंसिस्टेंट रहे, सबसे इंपॉर्टेंट। यहाँ तो अभी तो बड़े दिन पहले दिन लगता है कि मैं सच्चे मन से पढ़ लूंगा, जोश अभी जो सवाल आया है वो बड़ा बढ़िया सवाल है कि जिसके 70 से 80 परसेंटाइल हैं उसके लिए बैच में ऐसा क्या करेंगे कि वो 99 पे चला जाए, क्योंकि उसकी प्रॉब्लम वो 50 परसेंटाइल वाली नहीं है कि एकदम खाली है या उसको बहुत कम आता है, उसे काफी चीजें सही आती है। किसी के 85 परसेंटाइल आ रखे हैं तो उसे काफी चीजें आती हैं। तो राहुल सर ये बताइए बैच में उनके लिए क्या करेंगे जिनके 85 परसेंटाइल आ रखे हैं, 80 परसेंटाइल है, 70 परसेंटाइल है, कैसे वो 99 पे जाएंगे?
बिल्कुल सर, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे और जैसा हम लोगों ने अभी बात भी करी कि हम लोग बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस तक की सारी चीज क्लास में देखने वाले हैं। तो जब ये चीज रहती है तो उसमें जो बच्चा बेसिक जिसका क्लियर नहीं है वो बड़े आराम से कोप, कोप अप कर पाएगा जब वो एडवांस का सेशन लेने वाला है। वहीं पे एक बच्चा जिसके 70 टू 80% या फिर उससे ज्यादा भी उसने स्कोर किया है, उसके लिए भी क्लासेस में एडवांस का सेशन है। साथ साथ जैसा हम लोग आगे बात करने वाले हैं, डीपीपीज वगैरह की बात करें, रिवीजन सीरीज की हम लोग बात करें, प्रैक्टिस शीट की हम लोग बात करें, जिसमें एडवांस के भी हमने क्लास के साथ साथ ही क्वेश्चंस दिए हैं, तो वो एक एज मिलेगा। जनरली होता है क्या ना, बच्चा ये देखता है कि पहले मैं सिर्फ मेंस करूंगा और जब मेंस के बाद एग्जाम होने वाला है दो महीने, उसमें मैं एडवांस की तैयारी करूंगा। लेकिन ये चीज जो 70 टू 80% वाला बच्चा है उसके पास एक एक्स्ट्रा एज है कि उसको अभी एडवांस की प्रिपरेशन वो अभी से स्टार्ट कर सकता है, क्योंकि उसके बहुत सारे बेसिक्स ऐसे हैं जो पहले से उसने क्लियर कर रखे हैं। अब उसको ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस पे ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर 80 परसेंट, 80 परसेंटाइल अगर कोई बच्चा स्कोर कर रहा है, इसका मतलब काफी सारी चीजें उसकी क्लियर हैं, थ्योरेटिकल पार्ट उसका काफी ठीक है, तो उसको क्वेश्चन प्रैक्टिस पे बात करनी चाहिए।
आती है, सही बात है।
और ऐसे हम लोगों ने प्रैक्टिस शीट हम लोगों ने क्लास में, क्लासेस में हम लोग दे रहे हैं जैसे ही कोई चैप्टर खत्म होता है।
I think इसका आंसर एक और क्वेश्चन ले लेता हूं, ये बात बड़ी क्लियर हो जाएगी। जिन बच्चों के इस बार 65 परसेंटाइल से 85 90 परसेंटाइल आए हैं, उनका आंसर यहाँ है कि क्या बैच में आप जेईई मेंस की तैयारी कराओगे फिर एडवांस की कराओगे, कैसे होगा बैच का फ्लो? क्या जेईई मेंस की और एडवांस की तैयारी अलग अलग होती है, अलग अलग तरह से करनी पड़ती है?
नहीं नहीं, ये चीज हम लोग अभी क्लियर कर देते हैं कि ऐसा नहीं है कि हम लोग ये बोलेंगे भैया ये वाली चीज तो मेंस के लिए है और एडवांस के हम लोग सेशन कभी और लेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है ना। क्लास में मेंस का जो पोर्शन चल रहा है वो तो चल ही रहा है, साथ साथ एडवांस में ऐसा नहीं होता ना सर कि कोई बिल्कुल एक नया कॉन्सेप्ट कोई आउट ऑफ द बॉक्स पूछ लेता है। हाँ, एडवांस में वो क्या करेगा, दो तीन कॉन्सेप्ट्स को जंबल्ड करके क्वेश्चन डाल देगा। तो ये चीज ऐसा नहीं होता कि सिर्फ हम लोग मेंस या फिर एडवांस पे फोकस करें, ये, ये एक प्रोसेस है जो गुजरता है बेसिक्स, फिर उसके बाद मेंस और फिर उसके बाद एडवांस। सर डायरेक्ट वैसे भी कोई एडवांस के लिए नहीं जा सकता।
सचिन सर यही क्वेश्चन आप पे, इसी क्वेश्चन को दूसरे फॉर्म में जिस तरह से आया है कि जेईई मेंस की तैयारी करूं या जेईई एडवांस की तैयारी करूं?
तैयारी करो। <laughs> सबसे इंपॉर्टेंट इज तैयारी करो। और मेंस और एडवांस देखो, या तो कोई ऐसा बोल दे कि किसी ने लाइन खींच रखी है, आप नेट पे ढूंढो, कहीं भी देखो, theoretically there is not difference, मतलब सिलेबस वाइज तो कोई डिफरेंस है नहीं। और कोई भी टीचर कोई भी किताब ये नहीं बोल सकती कि ये एडवांस का सवाल है और ये मेंस का है। पर्टिकुलरली मैथ्स की बात करूं तो मैथ्स में तो सर ऐसे ऐसे सवाल पूछे गए इस बार सेशन में जो टीचर ने देख के बोला कि यार ये तो एडवांस से भी ऊपर चले गए।
हम्म,
तो theory portion is same, main is आपकी प्रैक्टिस अब कहाँ जा रही है, और practice person to person depend करती है। हम लोग आपको जो एक मंच तैयार करके देंगे उसमें आपके पास बोलते हैं इक्विपमेंट जो हम आपको देने वाले हैं उससे आप हर लड़ाई लड़ सकते हो। अब डिपेंड करता है कि आपने कितनी प्रैक्टिस की। एक बच्चा है जो दस सवाल कर रहा है एक चैप्टर खत्म होने के बाद में, एक सौ कर रहा है, एक जो है वो डेढ़ सौ कर रहा है, तो जो जैसे जैसे क्वेश्चन बढ़ते जाएंगे तो उसका कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा। और एडवांस और मेंस के बीच में देयर इज नो सेग्रीगेशन, ना ही हमारी टीचिंग मेथोडोलॉजी में है, ना ही हम ये बोलेंगे कि भैया ये मेन, मेंस मेंस का हो गया अब एडवांस का बाद में करेंगे, मिक्स चलेगा और इनफैक्ट सारा चीज कवर करते हुए चलेंगे। मेरे ख्याल से इसको एक्सप्लेन करना वर्ड्स में थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि वो क्या है करके दिखा सकते हैं हम लोग। वो ऐसा होता है ना कुछ कोई चीजें कि हम करके दिखा सकते हैं, यही हमारी शायद यूएसपी बोल दो या टीचिंग जो स्टाइल है उसके हिसाब से। हम्म।
हाँ राजन सर,
जैसे, अ, जनरली क्या होता है कि हम लोग जब मेंस के क्वेश्चन कर रहे होते हैं तो कुछ पर्टिकुलर टॉपिक पे टॉपिक बेस कर रहे होते हैं, लेकिन एडवांस में क्या होता है ना, जैसे हम लोगों ने क-, पीछे का कोई टॉपिक पढ़ लिया सर, फॉर एग्जांपल कोई टॉपिक पढ़ लिया तो उसको मर्ज करके जब हम लोग एडवांस का क्वेश्चन क्लास में रेगुलर क्लास में ही करते हैं ना मेंस की तैयारी के साथ, तब आपको कई बार फील आता है कि यार ये मेंस का ये सिंगल सा टॉपिक कितने अच्छी तरीके से भी पुटअप करके क्वेश्चन बनाया जा सकता है। तो वो कोई, अ, ऐ-, ऐसा सेग्रीगेशन नहीं है कि ये जेई मेंस है ये जेई एडवांस है। अच्छे से मेंस लेवल के क्वेश्चन को दो तीन क्लब करके हम लोग जब एडवांस के साम-, आपके सामने, अ, देंगे ना, तब आपको वो मेंस का क्लैरिटी भी ज़्यादा बढ़ा देगा। तो बिल्कुल मिक्स रहेगा आपको फ्लो का, मतलब जैसे हम जेई मेंस से एडवांस जाएंगे तो आपको झटका फील नहीं होगा यार अचानक से लेवल कहाँ चला गया, तो वो फ्लो हम लोग मेंटेन करेंगे, यही हमारा काम है।
तो जो बच्चे अभी, अ, लाइव, अ, वीडियो को ज्वाइन कर रहे हैं उन सभी को मैं ये बता दूं कि अभी हम लोग बैठे हैं prayas 2.0 के लॉन्च दिन पे। 7 जून से prayas 2.0 की क्लासेस स्टार्ट हो रही है। iit jee 2024, iit jee 2024 को टारगेट करने वाले सभी स्टूडेंट्स के लिए prayas 2.0 स्टार्ट हो रहा है सेवेंथ ऑफ जून से pw के मोबाइल ऐप में और pw के ऑफिशियल वेबसाइट www.pw.live पे भी। बैच की कॉस्ट है 4400 रुपीस। और जो बच्चे prayas 1.0 में ऑलरेडी पढ़ रहे हैं हमारे साथ, उन सभी को prayas 2.0 फ्री में सब्सक्राइब हो जाएगा अगले 2 दिन के अंदर। और जो बच्चे prayas 2.0 को सब्सक्राइब करेंगे अगले 7 दिन के अंदर, उनको prayas 1.0 को भी अवेलेबल करा दिया जाएगा। अभी हम लोग कर रहे हैं कुछ चर्चा, इसके बाद हम लोग चलेंगे पीपीटी पे फेज वाइज एक्सप्लेन करेंगे कि कैसे prayas में क्लासेस चलेगी। बहुत ही बढ़िया प्लानिंग की है इस बार आपके टीचर्स ने। भारत की Dream TEAM JEE की आपके सामने है इस समय। ये भारत के सारे ड्रीम टीचर्स हैं, भारत के बहुत से बच्चे इनसे पढ़ना चाहते हैं और इसी को देखते हुए prayas 1.0 को भी prayas 2.0 का सब्सक्रिप्शन दे रहे हैं, prayas 2.0 को 1.0 का सब्सक्रिप्शन।
और इस Dream TEAM ने बहुत ही अच्छी प्लानिंग की है, फेज वाइज, फेज वन में क्या करेंगे jee main के फर्स्ट अटेम्प्ट से पहले, jee main के फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद सेकंड अटेम्प्ट तक क्या करेंगे फेज टू में, और सेकंड अटेम्प्ट के बाद एडवांस तक क्या करेंगे फेज थ्री में, है ना। कॉन्फिडेंस रखना कि फेज थ्री में तुम रहोगे और सेलेक्ट होके जाओगे, इतना कॉन्फिडेंस रखना। तो फेजेस वाइज प्लानिंग हुई है, क्लास में कैसे डीपीपी मिलेगी, डीपीपी के थ्रू कैसे रिवीजन कराएंगे, कैसे टेस्ट का एनालिसिस होगा, सभी चीजें भी आपको हम डिटेल में बताएंगे कि कैसे होमवर्क मिलेगा, कैसे आपको रिवीजन कराते रहेंगे लगातार, कैसे आपको Short Notes मिलेंगे, ये सारी बातें अभी हम लोग डिटेल में करेंगे। कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल छात्रों ने पूछ रखे हैं jee की तैयारी करने वाले, वो हमारी Dream TEAM आंसर कर रही है। हमारे सबसे बेहतरीन टीचर्स और मेरे बहुत ही अच्छे मित्र यहाँ सभी लोग बैठे हैं। तो एक थोड़ा इमोशनल सवाल है, फिर भी ले लेते हैं क्योंकि बहुत से बच्चों का है। I know कि ये इसका कोई सीधा आंसर, ऑब्जेक्टिव आंसर नहीं है, सब्जेक्टिव आंसर है। सभी का ही सवाल है कि एक ही लास्ट चांस है, इसमें फेल हो गए तो क्या करेंगे? अगर मान लो मैं तो पंकज सर आप ही बताएं कि एक लास्ट चांस है, क्योंकि इसके बाद आप सेकंड ड्रॉप करते हो तो iit के लिए एलिजिबल नहीं रहते हो, तो एक ही लास्ट चांस है, अगर इसमें फेल हो गए तो क्या करेंगे?
बहुत बढ़िया सवाल है ये। और जब अपने पास एक ही मौका है और सामने कुछ अब बचा नहीं है तो कोई ऑप्शन नहीं होता ना, तो लोग बहुत बढ़िया खेलते हैं फिर। तो वही आपको करना है, इस Batch के साथ जुड़ो एकदम, और अपना जो तुम्हारा लास्ट चांस है ना, तो वो हम लोग अपना भी लास्ट चांस मान के चलेंगे कि यार तुम्हें इसी वाले चांस में सेलेक्ट कराना है, ठीक है। उसी तरीके से आपको पूरी तैयारी कराई जाएगी। देखो आ, पिछले साल आपने ट्वेल्थ दिया, आपका बस ये एक आखिरी मौका है। आपने बहुत सारी चीजें देखी होंगी, एक तैयारी का जो फेज होता है उसमें कई सारी चीजें सीखने के लिए होती हैं अदर देन कंटेंट, है ना। जैसे जो पढ़ते हो वो तो ठीक है, लेकिन आपने वो रातें जागी हैं, ठीक है, आप बैठ के कई बार रोए भी होगे कि यार क्या हो रहा है, समझ नहीं आ रहा कि क्या चल रहा है जिंदगी में, बहुत सारी चीजें होती हैं, वो फेज आप देख चुके हो, है ना, और एक झटका खा के आप आ चुके हो। कई बार क्या है, मतलब बातों से नहीं हादसों से भी सीखना पड़ता है, तो ये आपके साथ जो हादसा हो गया है इससे आप सीखो, और ये आखिरी मौके को इस तरीके से लो कि यार हमें अपनी जिंदगी की ना सबसे भयंकर मेहनत करनी है। मेरे लिए इस सवाल का जवाब देना आसान इसलिए है क्योंकि मैंने भी ट्वेल्थ की, ट्वेल्थ में तैयारी की थी तो नहीं हुआ था। मेरे पास भी वो एक आखिरी मौका था कि यार इस समय करना, तो मैंने उसी ड्रॉप ईयर में, मुझे भी आज तक याद है कि उसी ड्रॉप ईयर में रात को तीन बजे मैं खुद ही चाय बनाता था और उस समय पढ़ रहा होता था। मम्मी जागती थी कि बेटा क्या कर रहे हो, तो मतलब वो सारी की सारी यादें मेरी अभी घूम रही हैं दिमाग में, और वो आपके साथ हमेशा होगा। आप जो तैयारी का जो समय होता है ना, ये कभी आप भूल नहीं पाओगे। तो इसी में ही आप अपनी पूरी जान लगा दो और ये दिन आपको बहुत याद आएंगे, भले ही आपका सिलेक्शन हो या नहीं हो उससे मतलब नहीं है, लेकिन अगर आपने इतना कर लिया तो आप जीवन में जरूर सक्सेसफुल हो जाओगे।
सेल्फ डाउट नहीं रखना, ये बोलो सर, ये बता दो आप कि सेल्फ डाउट पहले ही स्टार्ट करने से पहले सेल्फ डाउट रख रहे हैं।
हाँ, मतलब वही होता है कि कई बार बच्चे खुद ही कहते हैं कि यार स्टार्ट कर रहे हैं, खुद ही मोटिवेटेड नहीं रहते अंदर से, उनको खुद ही लगता है कि यार नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, खुद ही दिमाग में बिठा लेते हैं। तो आप दिमाग से सारी चीजें निकाल दो और आप ये समझ लो कि बस लास्ट चांस है, इसमें जैसा जैसा बोलते जाएंगे वैसे आप करते जाना, आप जरूर डेफिनेटली क्वालिफाई करोगे। अगर नहीं भी किए तो भी कोई बात नहीं, और भी बहुत सारी चीजें जीवन में करने के लिए।
JEE की जो, हाँ सर,
बेटा सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो बच्चे भी एग्जाम देने की सोच रहे हैं वो सबसे पहले तो अपने आप को इस तरह से माने कि उन तमाम लोगों से वो पहले ही आगे बढ़ चुके हैं जो इस बारे में सोच भी नहीं सकते। आप समझ रहे हैं, ये कोई आसान काम नहीं है। आपको पहले से पता है कि आगे खाई है, एक बहुत बड़ा आग का दरिया है, आपको उस दरिये को बिल्कुल तैर के निकलना है। आप जानते हैं इससे ज्यादा मुसीबतें या इससे ज्यादा मुश्किल एग्जाम हिंदुस्तान में है ही नहीं। फिर भी कम से कम आपने ये सोचा तो कम से कम कि यार अगले साल 2024 में ये पेपर देने जा रहा हूं, तो आप ये मान के चलिए उन तमाम गधों से आप पहले ही आगे निकल चुके हैं जो इस बारे में सोच तक नहीं सकते। और दूसरी बात तो ये है ही यार कि अंधेरों की साजिशें तो हर दिन होती हैं, लेकिन उजाला हर सुबह होता है, उजाले को रोका नहीं जा सकता। इसलिए जो आदमी इस कोशिश में लगा है,
चाय हो जाए इस बात, एक बार चाय और इस बात पे, इस बात पे चाय एक और।
हाँ मतलब मुझे लगता है जो आदमी इस कोशिश में लगा है उसको सफलता मिलेगी मिलेगी। और दूसरा और कुछ नहीं तो इस एग्जाम से ये तो सीखोगे कि मेहनत कैसे की जाती, कितनी मेहनत की जाती। लाइफ में मेहनत करना जिसको आता है वो कभी भी परेशान या अनसक्सेसफुल नहीं हो सकता, इसमें कोई डाउट नहीं है ना बेटा। तो इसलिए अब सब लोग अपने ऊपर भरोसा रखें और ऊपर वाले पे भरोसा रखें। अपने माँ बाप के लिए ये करने की सोची है तो मुझे लगता है ऊपर वाला तुम्हारा साथ जरूर देगा और जरूर तुम लोगों को सफलता हासिल होगी।
बहुत सही बात। आ, इसमें मैं छोटा सा एक आंसर दे देता हूँ अपनी तरफ से जितना मुझे समझ में आता है कि अगर फेल हो गए तो क्या। तो यार JEE की तैयारी सिर्फ JEE क्रैक नहीं कराती है, JEE की तैयारी आपको लाइफ क्रैक करना सिखाती है, आपको डिसिप्लिन सिखाती है, आपको हार्ड वर्किंग सिखाती है, आपको नेवर गिव अप एटीट्यूड सिखाती है JEE की तैयारी। जब आप सुबह छह बजे उठोगे, अपना पिछले क्लास का रिवीजन करोगे, कल क्या पढ़ा था, फिर नौ बजे से अपनी क्लास अटेंड करना स्टार्ट करोगे, फिर क्लास खत्म होगी होमवर्क सॉल्व करना स्टार्ट करोगे, फिर हर फ्राइडे सैटरडे को अपने संडे के टेस्ट की तैयारी करोगे, फिर टेस्ट दोगे, टेस्ट का एनालिसिस देखोगे कि मैंने कैसा परफॉर्म किया, टॉपर ने कैसा परफॉर्म किया, एवरेज बच्चा कैसा परफॉर्म करे, सारे फीचर्स भी हैं आप में। फिर उससे आप सीखोगे यार अब मेरे ये गलती हो गई थी, इसको मुझे इंप्रूव करना है। तो सेल्फ इंप्रूवमेंट प्रोग्राम आप इसको कह सकते हो। हो सकता है, मैं कह रहा हूं देखो ऐसा नहीं कह सकते कि निकल ही जाएगा, हो सकता है आपका JEE का एग्जाम ना निकले, पर एक गोल को चेस करना, लाइफ में मेहनत करना, लाइफ में डिसिप्लिन में रहना, ये आप सीख जाओगे। इसके बाद आप टारगेट ओरिएंटेड हो जाओगे। जैसे आप मूवीज के अंदर देखते हो तो आपको दिखते हैं कुछ, आ, आप देखते हो ना ऑफिसर्स टाइप के होते हैं, एजेंट्स टाइप के होते हैं, जो एकदम डेडिकेटेड होते हैं कि मेरे को ये पर्टिकुलर गोल चेस करना है तो करना है। आपने देखा, आपको बड़े फैसिनेटिंग भी लगते हो कैरेक्टर ना, मूवीज वूवीज में वो कैरेक्टर देखते हो यार ये इंसान कैसा है, बड़ा खतरनाक आदमी यार, अपना गोल किसी भी तरह चेस करता है। और कई बार वो हीरो हार भी जाता है, आपने देखा है, पर आप उसकी इज्जत बहुत करते हो क्योंकि आपको लगता है काश मैं ऐसा बनूं। तो JEE की तैयारी हो गई, नीट की तैयारी हो गई, वो आपको इसी चीज के लिए तैयार करती है कि लाइफ में आने वाली बहुत सी ऐसी जंग होगी जो आपको लड़ना है और उस time never give up attitude रखना है। तो जैसा कि फैजल सर ने बोला, आप बहुत पहले ही ये जंग जीत चुके हो जब आपने ये माइंड बना लिया कि मैं एक बार और फिर से कोशिश करूंगा। कितने लोगों ने तो वहीं गिव अप कर दिया कि मैं कोशिश नहीं करूंगा। तो ये बहुत ही आपके लिए बहुत ही congratulations that you have took this decision. एक बड़ा बेसिक सवाल आया है सचिन सर, अगर आप इसको लें कि हाँ बड़ा बेसिक सवाल है और इसका आंसर आप ही बताएं तो अच्छा होगा, क्योंकि मैथ्स के अंदर ही सबसे ज्यादा होता है कि मैं कितना भी पढ़ लूं, क्लास कितनी भी अटेंड कर लूं, कितनी भी थ्योरी कर लूं, नए क्वेश्चंस आते हैं तो मेरे क्वेश्चन ही नहीं बनते हैं। मेरे सामने जब क्वेश्चन आता है मैं क्वेश्चन नहीं बना पाता हूं।
सर मेरे ख्याल से ना ये इस फेज से हम सभी लोग गुजरे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं हम सबने पढ़ाई की है और क्वेश्चन बच्चों को ऐसा लगता है कि अच्छे से क्लास अटेंड कर ली, टीचर की सारी बात समझ में आ गई, अब लगता है कि जो भी सवाल पे हाथ डालूंगा सारे सॉल्व हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं है, ठीक है। किसी से भी पढ़ लो, ऑल्दो Dream TEAM सामने बैठी है, आपने और भी टीचर से पढ़े होगे, किसी से भी पढ़ लो, ऐसा नहीं होगा कि कोई ये क्लेम करे कि मैं पढ़ा दूंगा सारे सवाल सॉल्व हो जाएंगे, कभी नहीं होंगे। सवाल सॉल्व करने का एक टाइम पीरियड है, एक प्रोसेस है जिसको आपको क्लियर करना पड़ेगा। आप अपने भैया दीदी से भी पूछोगे जिन्होंने iit JEE qualify कर रखा है, तो वो आपको ये बताएंगे कि हाँ हो गया, हो गया, मतलब मैं क्वेश्चन सॉल्व करता मेरे हो गए, बट वो आपको ये कभी नहीं बताएंगे मैं कितनी बार, मतलब मैंने पेज फाड़े हैं। ऐसा होता है गुस्सा आया पेज ही फाड़ दिया, बोले हटाओ, तो वो वाली बातें वो नहीं बताएंगे क्योंकि वो झेलनी पड़ती है, उससे जाना पड़ता है। आपको ना सॉल्व होने वाले प्रोसेस को पास करना पड़ेगा। जैसे एक सिंपल सा, हम सब लोगों ने बचपन में साइकिल चलानी सीखी है, you can not point out the time जिससे पहले आपको साइकिल चलानी आती थी और उस पॉइंट, पॉइंट के बाद में आपको साइकिल चलानी नहीं आती, ट्रांजिशन आप नहीं फेस कर सकते। तो आपको क्या है, सवालों से लगे रहना पड़ेगा, एक मोमेंट के बाद में वो अपने आप सॉल्व होने लग जाएंगे। मतलब सवाल जो सॉल्व हो रहे हैं उनका अमाउंट बढ़ जाएगा, जो सॉल्व नहीं हो रहे जिस पे आप अटक रहे हो वो कम हो जाएगा, ठीक है। क्लास में बताई गई बातें सभी बच्चों को समझ में आती है, मतलब बहुत ही एक मतलब अनरियलिस्टिक डाटा है, बच्चों को लगता है कि जिनसे सवाल नहीं सॉल्व होते शायद उनको क्लास नहीं समझ में आई। नहीं जी, क्लास में जो हम बताते हैं वो सबको समझ में आता है, जैसे जैसे बताते हैं सब समझ में आता है। बट कहानी क्लास के बाद में स्टार्ट होती है कि आप क्लास के बाद में क्या कर रहे हो, आपने फिर से देखा, आप सवाल पे अटके, उसके बाद में आपका एटीट्यूड क्या है, सवाल पे अटके सवाल बंद कर दिया, बोले ठीक है सर डीपीपी का सॉल्यूशन या फिर, अ, अगली क्लास में सर डिस्कस तो करेंगे ही, बोले तब देख लूंगा। एक दूसरा बच्चा है जिसका एटीट्यूड है नहीं भाई इस टॉपिक का सवाल है, चलो एक बार जाके थ्योरी देखता हूं कि कहां से पूछा गया है, कौन सी ऐसी बात है जो मैं गलत लगा रहा हूं, या फिर हो सकता है कि सर ने कुछ और बताया मैं कुछ और ही लगा रहा हूं। तो जितने भी क्वेश्चन आपसे नहीं सॉल्व हो रहे, मैं तो बोलूंगा कि अगर आपके पास क्वेश्चन ना सॉल्व होने वाला अमाउंट ज्यादा है, that means you should be very happy, क्योंकि आपके पास सीखने के लिए बहुत सारे हैं। और जैसे जैसे आप सीखोगे आपको पता चलेगा ना कि हाँ यार, मतलब आपको क्या करना है, अल्टीमेटली अपने एरर मिनिमाइज करने हैं। आपको पता चलेगा ये वाला क्वेश्चन मुझसे नहीं सॉल्व हुआ, मैंने सारा कुछ इसको अटेम्प्ट करके देख लिया, दो तीन बार अटेम्प्ट किया, अगले दिन जब क्लास में आए सर ने एक बात बताई कि यार ऐसे सॉल्व होगा ये, याद रखो उस चीज को, फिर आगे बढ़ो, ठीक है। और प्लीज दिमाग में ये बिल्कुल मत लेके आना कि सारे सवाल सॉल्व होंगे, नहीं होंगे। जेई के क्वेश्चन होते ही टफ है और जितने नहीं होंगे मतलब उतना ज्यादा आपका सीखने का स्कोप है, ठीक है। और एक टाइम के बाद में होने लगेंगे और वो टाइम आपको पास करना पड़ेगा, वो टाइम जो है वो पास करना पड़ेगा।
आ, सर ने ये तो बता दिया कि यार क्लास के बाद का क्या है, जो मैंने अभी रिसेंटली आज लक्ष्य में भी बोला है कि Physics में कई बच्चे जब कहते हैं कि यार क्वेश्चन नहीं हो रहे सर, एक्चुअली में प्रॉब्लम पता है जो मैं फील कर पा रहा हूँ, हम लोग Physics में जो पहला स्टेप लिखते हैं ना, क्वेश्चन किसी भी क्वेश्चन को करने का जो पहला स्टेप होता है वो होता है क्यों कर रहे हैं। थ्योरी तो बहुत सारी पढ़ा दी मैंने, बहुत सारे फॉर्मूले बता दिए, उस क्वेश्चन से ऐसी कौन सी थ्योरी रिलेटेड थी जिसको मैं सोच पा रहा हूं, अगर आप वो नहीं सोच पा रहे मेरे साथ तो प्रॉब्लम है। तो आपको जब भी आप क्लास अटेंड कर रहे हैं तो बहुत अटेंटिव वे में करनी है, और आपको हर क्वेश्चन में यह देखना है कि सर ने इतनी सारी थ्योरी में से यही फॉर्मूला क्यों चुन के निकाला है, ऐसा कौन सी चीज क्वेश्चन में ऐसी लिखी हुई थी कि सर ने ये सोच लिया कि ये फॉर्मूला लग रहा है और मैं नहीं सोच पाया। अगर आप फर्स्ट स्टेप को क्लास में सीखना स्टार्ट कर रहे हैं, जो जो सर सचिन सर बता रहे हैं वो है second step, third step and fourth step. पहला स्टेप हम लोग आपकी मदद करवाते हैं, आपको सोचने का डायरेक्शन देते हैं। आपको हर क्वेश्चन में पूछना है कि भाई सर ने यही क्यों किया। जब आप ये क्यों का सवाल का जवाब ढूंढ लेंगे ना क्लास में, और वो जनरली हर टीचर कई बार रिपीट कर रहा होता है, बस आपका फोकस नहीं होता है, तो आप कंसंट्रेशन से क्लास को सुनिए। हम हर क्वेश्चन में यही क्यों लगा रहे हैं, इसका जवाब आप हर क्वेश्चन में हमारे साथ सीखिए, और उसके बाद वो प्रैक्टिस वाला फेज जो है वो आपको लगना ही पड़ेगा, उसके बाद आपका कोई ऑल्टरनेट ऑप्शन नहीं है बेटा।
नहीं सही बात है, क्वेश्चन नहीं बनता है मुझसे का आंसर है क्वेश्चन खूब बनाओ और कोई सोल्यूशन नहीं है। लगो डीपीपी मिल रही है तो डीपीपी सॉल्व करो, क्लास के नोट्स को दो बार रिवाइज करो। मैं तो हर Batch के अंदर जब भी गया हूँ यही बोला है कि हमारे क्लास का जो कंटेंट होता है मच मोर देन सफिशिएंट होता है। बहुत पढ़ाते हैं बेटा, जो सच बात है, हम लोग Batch के अंदर बहुत ज़्यादा पढ़ाते हैं। आप किसी भी ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में पढ़ते हो, कहीं भी पढ़ते हो, इतना ढेर सारा कॉन्टेंट कहीं नहीं मिलता है, पर हाँ रेलिवेंट भी होता है, मोर देन इनफ होता है आपके सिलेक्शन के लिए। तो मेरा तो हमेशा कहना होता है क्लास खत्म हो तो क्लास को पूरा रिवाइज करो, क्लास के क्वेश्चंस आपको रिवाइज होने चाहिए सारे सारे। देखो यार एडवांस के लिए तो नहीं बोल रहा हूँ, मेंस के अंदर तो मैं बोल रहा हूँ कि तुम्हारे कम से कम सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन ऐसे होने चाहिए जो दिखे हुए हों। हो सकता है वैल्यू चेंज हो जाए पर आपको सिक्सटी सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन एकदम दिखे हुए होने चाहिए, और वो क्वेश्चन आपके Batch के ही निकलेंगे, ये भी मैं आपको बताता हूँ, डीपीपी या Batch के ही क्वेश्चन निकलते हैं। तो खूब सारे क्वेश्चन बनाओ। एक जो बड़ा खराब मिसकंसेप्शन है जिसको मैं बहुत ही हमेशा से मैं डिस्करेज करते आया हूँ, जो बोला जाता है कि अगर तुम्हारा कॉन्सेप्ट अच्छा है तो तुम्हारे सारे क्वेश्चन बन जाएंगे।
सब
तो कई लोग बोलते हैं खूब कॉन्सेप्ट पढ़ लो। नहीं बेटा, जब तक तुम क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करोगे क्वेश्चन नहीं बनेंगे। JEE मेंस देख लो, वो आपका टाइम टेस्ट होता है, है ना, आपको एक क्वेश्चन पे वहां कॉन्सेप्ट से सोच के फॉर्मूला डिराइव करके नहीं कर सकते हो, वो क्वेश्चन आपको आना चाहिए। कितने क्वेश्चन तो आप ऐसे टिक लगाओ सीधा समझ के, अच्छा इसमें ये फॉर्मूला लगेगा, इसका ये शॉर्टकट है, खट से लगाया आगे बढ़े। तो प्रैक्टिस ही इसका आंसर है। और अगर आपके क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं तो Batch के अंदर जितना पढ़ाया उसको एक बार रिवाइज करो, उन क्वेश्चंस को फिर से प्रैक्टिस करो, फिर डीपीपी लगाओ। क्वेश्चंस ना बनने का आंसर है क्वेश्चंस लगाओ। हाँ सर कुछ कह रहे थे आप?
मैं भूल गया था।
हाँ नहीं नहीं बोलो।
<laughs> मैं ये कह रहा था कि बहुत सारे बच्चे मतलब अपने आप को क्या पहले तीस मार्क का समझ लेते हैं, या फिर अपने आप को प्रोजेक्ट करके चलते हैं कि अच्छी तैयारी का मतलब है या अच्छे Batch का मतलब है या Dream TEAM का मतलब है कि सवाल धमाधम सॉल्व होंगे। इस मतलब को हटा दीजिए प्लीज, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। आपको मेहनत करनी पड़ेगी और जो जितने ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करेगा उसके उतने ही ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व होंगे, ठीक है। एरर मिनिमाइज करना है और धीरे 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 बाय the time, पहले टेस्ट में नंबर नहीं आएंगे, दूसरे में नहीं आएंगे, धीरे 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 होने लगेगा Batch के साथ। इसीलिए तो लंबा टाइम ले रहे हैं ना, वरना तो हो सकता है एक हफ्ते में ही करवा के निकल जाते हैं, बोले ये पढ़ा है और चलो सॉल्व करो आगे निकलो। तो टाइम प्रोसेस इसीलिए लिया जा रहा है because आप धीरे धीरे सीखेंगे। तो बिलीव योरसेल्फ और पढ़ाई करते रहे, क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, नहीं होंगे कोई बात नहीं, घबराने की कोई जरूरत नहीं है।
सर बस अब हम लोग यहाँ से चलते हैं और बच्चों को डिटेल में बताते हैं कि prayas 2.0 में कैसी फेज वाइज हम लोग ने प्लानिंग की है, किस तरह से टेस्ट का डिटेल एनालिसिस देंगे, कैसे होमवर्क देंगे, रिवीजन लेक्चर कैसे बनेंगे, कैसे jee mains के फर्स्ट अटेम्प्ट की टारगेट तैयारी होगी, फिर सेकंड अटेम्प्ट की तैयारी होगी, फिर एडवांस की तैयारी होगी, इस पर बात करते हैं। पर चलने से पहले एक लास्ट सवाल और फैजल सर आपसे लेंगे, since you are the most senior teacher, और सवाल बड़ा क्रिटिकल है, लगातार कमेंट में चल रहा है, तो बड़ा क्रिटिकल सवाल है। बहुत से बच्चे ये पूछ रहे हैं क्या iit के लिए सेकंड ड्रॉप लेना चाहिए कि नहीं, सेकंड ड्रॉप।
देखिए, जो बच्चा ये सवाल पूछ रहा है कि iit के लिए सेकंड ड्रॉप लेना है, मेरे ख्याल से वो खुद भी इतना तो श्योर है कि फर्स्ट ड्रॉप में या फर्स्ट अटेम्प्ट में उसने अच्छा काम नहीं किया है। कहीं ना कहीं कमियां हैं जो उसको खुद भी महसूस हो रही हैं, मुझे ऐसा लगता है। और अगर उसको ऐसा लगता है कि कुछ कमियां रही हैं, तैयारी उस लेवल पर नहीं थी, या आप उतना अच्छा कंटेंट नहीं मिल पाया, या जितनी मेहनत करनी चाहिए थी उतनी मेहनत नहीं की, या ऐसा भी होता है रिजल्ट आने के बाद जब खुद को इतना अफसोस नहीं होता जितना अफसोस ये देख के होता है कि जिन दो लोगों ने मुझसे सबसे ज्यादा उम्मीदें की थी कि मेरे बच्चे का रिजल्ट सबसे अच्छा आना चाहिए या अच्छा आना चाहिए, उसके बाद भी कुछ लोगों के अंदर ये इच्छा जागती है कि नहीं, इन लोगों के लिए या इन दो बूढ़े लोगों के लिए मुझे कुछ ना कुछ अच्छा करना चाहिए। तो मुझे ऐसा लगता है अगर तुम्हारे दिमाग में इस तरह का कुछ भी है कि मुझे सेकंड ड्रॉप लेना है या नहीं, और इस वजह से है कि उसको कहीं ना कहीं कुछ पछतावा है, तो उसको ड्रॉप जरूर ले लेना चाहिए। हालांकि अब यह जरूर है कि तुम्हारे साथ के वो बच्चे प्लस जो नए साल में बच्चे जुड़ने वाले हैं, उन सब के साथ तुम्हारा तगड़ा कंपटीशन होने वाला है। तो जो कमियां तुमने पहले साल तैयारी में छोड़ दी हैं उन कमियों को भी इस साल जोड़ना पड़ेगा। अदरवाइज अगर जरा सा भी ये डाउट है कि मैं पागलों की तरह तपस्या या उल्टा खड़े होकर पढ़ाई नहीं कर पाऊंगा, तो बिल्कुल ये गलती मत करो, because ये वो एग्जाम है जिसमें सिलेक्शन सिर्फ उसी का होगा जो जलना जानता है। ये एक तपस्या है इस एग्जाम में। बल्कि इनफैक्ट पता नहीं बोलना चाहिए कि नहीं, मैं तो ये बोल रहा हूं कि जो बच्चे पागलों की तरह पढ़ने के लिए तैयार हैं वही हमारे साथ इस बैच में जुड़े, क्योंकि इस बैच में बहुत ज्यादा हम उम्मीद करते हैं, हम इस बैच से बहुत ज्यादा उम्मीद कर रहे हैं। पर्सनली मेरा भी मानना यही है कि बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तो जिन लोगों को अपने ऊपर जरा सा भी डाउट है वो बिल्कुल ज्वाइन ना करें, बिकॉज हम सब लोग बहुत अच्छी तरह से बहुत प्लानिंग के साथ, और अभी आप देखोगे भी कि हम लोगों ने बहुत मेहनत की है इस प्लानिंग में तुम लोगों के लिए एक अच्छा, ताकि तुम एक अच्छा रिजल्ट प्रोड्यूस कर सको। तो सर मेरा मानना यही है कि अगर खुद को ऐसा लगता है कि वो बहुत मेहनत करने के लिए तैयार है बच्चा, तो उसको सेकंड अटेम्प्ट जरूर देना चाहिए।
ठीक है sir, thank you so much. और ये क्वेश्चन मैंने सबसे एक्सपीरियंस फैकल्टी से इसीलिए लिया क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन है। अब हम लोग चलते हैं बैच की पूरी प्लानिंग देखते हैं फेज वाइज। आपके सारे Dream TEAM के शिक्षक साथ में रहेंगे, सारे टीचर साथ में रहेंगे और यार समझते हैं कि prayas 2.0 की कितनी बेहतरीन प्लानिंग की है। तो हमारी टीम लगातार प्लानिंग कर रही थी, अभी आपको दिखेगा, अभी पीपीटी पे हम लोग चल रहे हैं, आपको बताएंगे कि कैसे लेक्चर होंगे, कैसे डीपीपी होगी, कैसे टेस्ट होगा, कैसे रिवीजन होगा, कैसे रिवीजन शीट होगी, सारी बातें डिटेल में आपसे करेंगे। और इसके लिए हम लोग चलते हैं अपने पीपीटी रूम में और मिलते हैं आपको अगले 30 सेकेंड में।
तो हेलो बच्चों, हम लोग वापस आ चुके हैं और अब हम लोग डिटेल में बातें करेंगे आगे की और समझेंगे पूरी अपनी प्लानिंग को कि किस तरह से prayas batch के अंदर पढ़ाई होगी, क्या होगा, ये सारी बातें हम लोग डिटेल में अब समझेंगे। स्विच हो गया क्या वापस से? नहीं, ठीक है, ठीक है, हाँ सही है, अच्छा ठीक है। तो अब हम लोग डिटेल में फिर से सारी प्लानिंग समझेंगे कि कैसे हम लोग ने प्लान किया है बैच को। तो जो बच्चे नए जुड़े हैं उनको मैं बता दूं कि prayas 2.0 jee dropper 2024 के लिए pw का बैच आ चुका है। prayas 2.0 jee dropper 2024 एस्पिरेंट्स के लिए लॉन्च हो चुका है। क्लासेस सेवेंथ ऑफ जून से स्टार्ट हो रही हैं। बैच का प्राइस है रुपीज 4400। क्लासेस आपकी pw के मोबाइल ऐप में और pw की ऑफिशियल वेबसाइट www.pw.live में चलेगी। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि जिन बच्चों ने prayas 1.0 को सब्सक्राइब कर रखा है उन सभी बच्चों को विद इन नेक्स्ट 48 आवर्स prayas 2.0 का सब्सक्रिप्शन भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा सभी बच्चों को, ताकि वो अपनी तैयारी अगर किसी कारण से छूट गई है, बैकलॉग हो गया है, कोई परेशानी थी तो फिर से एक फ्रेश बिगनिंग दे सके, या किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में उनको प्रॉब्लम है तो उसकी एक फ्रेश बिगनिंग ले सके। इसी तरह prayas 1.0 जितने बच्चे सब्सक्राइब करेंगे अगले 7 दिन के अंदर उन सभी को prayas 2.0 का सब्सक्रिप्शन भी मिल जाएगा। तो चलते हैं यार, prayas के बारे में बातें करते हैं। तो सबसे पहले prayas, तो prayas को हम लोग ने डिटेल दिया कि prayas का नाम prayas क्यों है और कैसे prayas का नाम prayas रखा गया। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं।
और सबसे पहले पी स्टैंड्स फॉर प्रैक्टिस, और मैं बुलाना चाहूंगा रिस्पेक्टेड पंकज सर को कि वो आके ये बताएं कि पी फॉर प्रैक्टिस, तो बैच में प्रैक्टिस से रिलेटेड हम लोग क्या करेंगे prayas 2.0 में।
बिल्कुल। देखो, सबसे पहले तो आपको लेक्चर्स तो देखने ही है, है ना, और उसका रेगुलर शेड्यूल आपका होना चाहिए। सबसे मेन बात जो है, जब तक लेक्चर नहीं देखोगे तो उसके बाद प्रैक्टिस क्या करोगे। तो लेक्चर जो हम ले रहे होंगे उसमें क्वेश्चंस कराएंगे, उसकी आपको प्रैक्टिस करनी है। जो हम क्लासेस में सवाल कराते हैं वो आप एक बार में करते हो, है ना, कभी आपसे नहीं बनते हैं तो आप उसको घर पे जो सेल्फ स्टडी का टाइम होता है उसमें रिवाइज कर लेते हो। इसके अलावा और एडिशनल चीज़ हम क्या देने वाले हैं यहाँ पर, प्रैक्टिस में आपको डीपीपी मिल रही होगी, है ना, और डीपीपी में भी हम ऐसा करेंगे कि भाई आ, कुछ क्वेश्चन पीछे के भी रहे ताकि पीछे का भी आपसे कनेक्ट रहे। हम आपको प्रैक्टिस शीट उसमें दे रहे होंगे, और प्रैक्टिस शीट ऐसी होगी कि भाई पूरा चैप्टर आपका हो गया तो उस पूरे चैप्टर की एक कंबाइंड प्रैक्टिस शीट हम आपको दे देंगे। तो ये चीजें आपको सॉल्व करनी होंगी, और जो क्वेश्चन आपसे ना बने, मैं आपको अभी से ही बता देता हूं।
लाइव एंड हो गया, बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं,
हेलो हेलो,
पर बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं अचानक से। नहीं नहीं, वो अब क्यों होगा, अचानक से बच्चे भी एंड हो गया, एंड हो गया, मेरे में तो दिखा रहा है, पर बहुत सारे बच्चे यही कमेंट कर रहे हैं और बच्चे भी, बच्चे भी अचानक से हाफ बच्चे चले गए।
नहीं नहीं, दिख रहा है मोबाइल में, दिख रहा है
वीडियो एंडेड। ये क्या अलग अलग हैंडसेट पे इशू है? हाँ, बहुत से बच्चे लिख रहे हैं।
क्या मैं दिखाई दे रहा हूं?
नहीं नहीं, जितने से आप पूछ रहे हो उतने को आप दिखाई दे रहे हो।
क्या मेरी आवाज आ रही है?
हो गया रीस्टार्ट। क्या इशू हुआ है? नहीं नहीं, देर इज सम इशू। एक
रिफ्रेश करके देखो जरा एक बार आप सभी लोग, एक बार रिफ्रेश कर लीजिए, रिफ्रेश एक बार आप रिफ्रेश कर लीजिए। सचिन सर को बुलाना चाहूंगा मैं। सचिन सर, आप जरा जिन बच्चों को अभी हम देख रहे हैं, सचिन सर जरा बच्चों को मोटिवेट कर दीजिए, आप मोटिवेट बहुत अच्छा करते हैं।
मैं देखो सर मोटिवेट कर करके खुद मोटा हो गया हूँ।
एक एक कहानी सुनाए सर,
<laughs> हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर, वो वाली क्या सुना दीजिए।
सबर और ध्यान दोनों से सुनिएगा, इस बार मजा ही नहीं ताज्जुब भी होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, तुम्हें बोल रहे हुए। हाँ ओ भाई लगता है देखो अब वही होता है, क्लास टीचर जाते ही जैसे ही वो शरारती बच्चों के हाथ में माइक आता ना शुरू।
वही वाला काम हुआ ये, लेकिन क्लास के मॉनिटर तो आप ही हो।
हाँ नहीं नहीं नहीं, नहीं भैया ठीक है, तो इस बार हाँ अरे यार बैक बेंचर को बुलाया जाए।
हाँ अरे सर आप आओ सर, आओ सर, अरे सर आओ राजवंश सर, बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं बच्चे, आ जाओ आ जाओ।
<laughs> बैक बेंच आओ सर, ऐसा नहीं सर बता दो। हम्म आ गया सबसे शैतान जिस पे क्लास की सारी लड़कियां मरती हैं।
तो राजवंश सर आप लोगों के सामने।
हाँ, बैक बेंचर।
<laughs>
तो कैसे हो आप सभी लोग? अभी अलग सर है नहीं हमारे पास, और हाँ नहीं मतलब यहाँ पर नहीं है, इसीलिए हम लोग बकैती थोड़ी सी कर रहे हैं।
हमारे पास नहीं। हाँ।
और जैसे ही वापस आएंगे तो बिल्कुल सीरियस मोड हमारा स्टार्ट हो जाएगा।
क्या आप सभी लोगों को हम लोग दिखाई दे रहे हैं? आवाज आ रही है?
हम्म, कुछ कुछ को तो आ रही है, कुछ कुछ का एंड लिखा हुआ आ रहा है।
हम्म हम्म
हम्म, तो भाई हमारा जे आज प्रयास स्टार्ट हो गया था, प्रैक्टिस के बारे में सर बता ही रहे थे, तो क्या कुछ बताते चलें क्या?
सर प्रैक्टिस के बारे में यही था कि डीपीपी वगैरह हम दे रहे हैं, प्रैक्टिस शीट हम दे रहे हैं, तो बच्चे खुद से सॉल्व करें।
हम्म
और देखो जो लोग सुन रहे हैं बच्चे, उनको तो मैं बता ही देना चाहता हूँ, जेई की प्रिपरेशन क्लासेस से कहीं ज्यादा सेल्फ स्टडी पर बेस्ड होती है।
हम्म हम्म
आपको क्लासेस तो करनी ही है, साथ में सेल्फ स्टडी में भी खूब सारा समय आपको व्यतीत करना पड़ेगा, अपने आप लगना पड़ेगा।
सर इसको एक बढ़िया मोड में, जैसे अभी राजवंत सर की आपने फिजिक देखी, राजवंत सर मतलब इसको वो कहानी के मोड में, जैसे
हम्म
हाँ
जिम, आप जिम जाते हो दो घंटे, तो सिर्फ जिम जिम करने से सही हो जाता है क्या?
हाँ नहीं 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 नहीं
मतलब कुछ बाहर आके समोसे खाओ, दो
हाँ
नहीं नहीं
घंटे तो आपने यार बहुत पसीना दौड़ाया, आप
सही बात।
नहीं, एक्चुअली मैं हाँ बट नहीं नहीं, बात यही है कि दो घंटे की जैसे वो मेरी क्लास है, उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ वो मेन है।
पंद्रह की स्पीड पे दौड़ रहे थे बीस मिनट, अरे यार ऐसा थोड़ी होता है। अच्छा
मैं डाइट मेंटेन कर रहा हूँ, फिर प्रॉपर स्लीप रख रहा हूँ, फिर सारी चीज़ें डिसिप्लिन वे में कर रहा हूँ।
अच्छा,
तो वो दो घंटे की क्लास मेरी है जिम की सुबह वाली, नो डाउट, लेकिन उसके बाद पूरा दिन मेरा वही रूटीन है जो मेरे को फॉलो करना है।
हाँ, आपको छह घंटे करवाएंगे हम लोग जिम, छह घंटे क्लास होगी ना, पर उसके बाद में आप क्या खा रहे हो, कितना खा रहे हो, और खा भी रहे हो कि नहीं खा रहे हो, ठीक है, सब चीजों का आपको बैलेंस लेके चलना पड़ेगा, तभी एक बढ़िया बॉडी, मतलब यही बढ़िया रैंक निकल के आएगी, हाँ बढ़िया आपका दिमाग चलेगा, समझ में आया?
हम्म हम्म <laughs> दिमाग दिमाग हाँ
तो प्लीज अपनी आफ्टर क्लास प्रिपरेशन ज्यादा स्ट्रांग रखिएगा।
और सर मैं एक पॉइंट और ऐड करना चाहता हूं। अब जैसे जिम जाते हैं लोग, कुछ भी इररिलेवेंट सा करने लगते हैं,
हम्म। हाँ
हाँ, चोट लगती है।
चोट लगती है, पांच पांच किलो के डंबल, दस दस किलो के डंबल, हाँ और क्या।
वो नहीं, वो अरे इरेलीवेंट भी, और दूसरा वो इधर उधर की चीजें स्टेरॉइड्स वेरॉइड्स वो भी लेने लगते हैं, उस पर आप बताइए सर, क्या हमें स्टेरॉइड्स लेने चाहिए?
तो इस, इसके बारे में क्या ख्याल है?
नहीं, कोई शॉर्टकट नहीं चलेगा, सिंपल सी बात है। और हाँ, अगर आप फालतू की चीजें करेंगे, नौटंकी करेंगे, तो आपको चोट ज्यादा लगेगी और आपका मतलब एक पर्टिकुलर टाइम होगा जहां पर आप सिर्फ डैमेज मोड में रहेंगे, कुछ कर ही नहीं पाएंगे।
हाँ डिसिप्लिन और डिसिप्लिन और रिलेवेंसी पर आपको फोकस रखना पड़ेगा।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सर वापस आ गए हैं क्लास, वापस वापस।
सर वापस आ गए भाई।
चलो जल्दी जल्दी।
आप लोग करो बात, मैं सुन रहा था। कुछ यूट्यूब की तरफ से इशू हुआ है एक्चुअली।
अच्छा यूट्यूब से हुआ है क्या?
हाँ, जैसे लैपटॉप के ऊपर लाइव चैट नहीं आ रही, अचानक से यूट्यूब क्रैश हो रहा है थोड़ा।
अच्छा
हम्म
यूट्यूब ही क्रैश हो।
हाँ हाँ
सब कुछ तो सर मतलब बात होगी। अब आप तीनों खड़े हैं तो यूट्यूब तो क्रैश होगा ही।
अच्छा। <laughs> तो मैं यही बात कर रहा था आपसे कि क्लासेस के बाद में जो आपको डीपीपी प्रैक्टिस शीट मिलेगी उसको आपको सॉल्व करना है।
हाँ।
और एक बात बताना भूल गया था मैं, आ, आप अपनी कॉपी बनाओ एक, जिसमें आप वो प्रॉब्लम्स लिखो जो आपसे पहली बार नहीं बने। ऐसा नहीं कि आपने दस तरीके के मटेरियल उठा लिए और जो सवाल नहीं बन रहे हैं आपने कॉपी में लिखा। डीपीपी और प्रैक्टिस शीट और क्लास के क्वेश्चन जो आपसे पहली बार नहीं बने वो आप कॉपी में लिखो। देखो हम लोग आपको बहुत सारी चीजें बता देंगे, लेकिन जरूरी क्या है आपको फॉलो करना आना चाहिए। आप उन चीज को फॉलो तो कर पाओ। दस चीजें दस बुक लगाने से कोई मतलब नहीं। क्लास के नोट्स, डीपीपी और प्रैक्टिस शीट इतना कर लोगे सफिशिएंट है आपके लिए। जो सवाल नहीं बनना उसके लिए अलग कॉपी होनी चाहिए जिसमें आप वो सवाल विद सॉल्यूशन लिख रहे होगे और वो सॉल्यूशन आपने खुद ढूंढा होगा। ठीक है, तो इतनी मेहनत आपको करनी पड़ेगी ताकि बाद में जब रिवाइज करो तो उन सवालों को पहले देखो जो आपसे पहली बार नहीं बने हैं। ठीक है,
ठीक है, थैंक यू सर। अब हम लोग चलते हैं अगले पी की तरफ, तो सॉरी पी, अब अगले आर की तरफ, सो सॉरी, सो पी प्रयास का P stands for practice, R stands for revision. तो सचिन सर आएंगे और बताएंगे, रिस्पेक्टेड सचिन झाकर सर बताएंगे कि रिवीजन के लिए हम लोग prayas 2.0 batch में क्या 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 करने वाले हैं।
सर रिवीजन जैसे ही हमारा एक लेक्चर खत्म होगा या एक चैप्टर खत्म होगा, उसके बाद में आपको एक रिवीजन वीडियो मिलेगी। ऐसा होता है ना आप लोगों की डिमांड की सर आपने सारा पढ़ा दिया, अलग अलग जगह इंपॉर्टेंट फॉर्मूले बताए थे, अब सारे एक साथ बता दो, तो उसमें थर्टी टू फोर्टी मिनट्स की एक वीडियो, उसको और भी क्रिस्प करने की कोशिश करेंगे।
हम्म हम्म
उसके बाद में आपके माइंड मैप सारा आपको एक ही चार्ट पे पूरा चैप्टर समझा दिया कि भैया ये ये चीजें इंपॉर्टेंट रखिएगा, Short Notes, ठीक है।
हम्म
और रिवीजन के लिए प्रैक्टिस शीट्स आपको मिलेगी। जैसे ही एक चैप्टर खत्म होगा उसके बाद में आपको एक शीट मिलेगी जिसमें क्वेश्चंस होंगे मेंस लेवल और एडवांस लेवल के।
हम्म
उसके अलावा मतलब ये सब चीजें तो है, साथ में आपकी डीपीपी और मॉड्यूल वो पैरेलल स्टोरी है, ये चैप्टर खत्म होने वक्त के बाद वाली स्टोरी है, ठीक है।
हम्म
तो रिवीजन आपकी बड़ी रिगरस करवाई जाएगी, बस जो जो आपको पकड़ाया जाए।
हम्म अब बताइए पॉइंट्स में, यहाँ इधर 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 बता दीजिए पॉइंट्स में, हाँ क्या क्या हो रहा है।
अच्छा इधर इधर लिखता हूं। पॉइंट नंबर वन सर, एक तो Short Notes मिलेंगे।
हाँ,
Point number two mind maps.
हम्म
Point number three quick revision, मतलब आपको एक वीडियो मिलेगी जिसमें हम सारा का सारा, हाँ समरी वीडियो आप उसको बोल दीजिए, जिसमें पूरे चैप्टर के इंपॉर्टेंट formula, quick revision video, summary video आप इसको बोल दीजिए, ठीक है।
समरी वीडियो लिख दीजिए, क्विक रिवीजन वीडियो या summary video, summary video, ठीक है, हम्म
और उसके बाद में चैप्टर कंप्लीट होने के बाद में एक हम देंगे आपको प्रैक्टिस शीट, और उस प्रैक्टिस शीट में आप बोल सकते हो पंद्रह से लेके बीस मेंस लेवल के क्वेश्चन होंगे, दस से लेके पंद्रह एडवांस लेवल के क्वेश्चन होंगे, ठीक है।
इसी की शीट, हम्म
ये शीट आपको सॉल्व करनी है, मतलब ये हो गया फाइनली आपने पूरा चैप्टर देख लिया, अब इसको रैंडमली आप सॉल्व कीजिए, सारा आपका जो है वो चैप्टर कवर हो जाएगा इन क्वेश्चंस के थ्रू। ये है अभी सिर्फ चैप्टर खत्म होने के बाद में। इसके बाद की जो रिवीजन है, जैसे फर्स्ट अटेम्प्ट खत्म होगा उसके बाद में हम क्या करवाएंगे वो अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिर सेकंड अटेम्प्ट के बाद में रिवीजन कैसे होगी, वो लॉन्ग टर्म रिवीजन है, ये चैप्टर खत्म होने के बाद वाली रिवीजन है।
हम्म
तो रिवीजन बहुत अच्छे से प्लान किया गया, बस आपको फॉलो करना है, ठीक है।
हम्म तो जैसे बहुत से बच्चे कहते हैं कि चैप्टर हमारा हो गया, अब आपने सात लेक्चर लिए दो दो घंटे के, तो चौदह घंटे में लेक्चर हुआ, तो उसी चौदह घंटे को कोशिश करेंगे पचास मिनट के अंदर समराइज करने का। हम भी रिवाइज कराएंगे, आपका भी साथ में रिवीजन होगा उस लेक्चर के थ्रू, और उसके बाद आपका बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है प्रैक्टिस शीट को सॉल्व करना। तो यार देखो, करने को बहुत कुछ है, जैसा कि सारे टीचर बोल रहे हैं कि बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि टीचर्स भी बहुत मेहनत कर रहे हैं बैच के अंदर। सबसे पहले आपकी लाइव क्लास हो रही है, फिर आपको रोज डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम मिल रही है वो सॉल्व करना है, उसके चैप्टर खत्म होने के बाद आपको प्रैक्टिस शीट अलग मिल रही है जिसके अंदर सर बता रहे हैं पंद्रह से बीस मेंस के सवाल, दस से पंद्रह एडवांस के सवाल, तो वो भी आपको सॉल्व करना है। इसके बाद आप पूछो कौन सी किताब करनी है, तो अब पॉसिबल नहीं है कुछ और करना, इतना कर लोगे इनफ है।
This is more than sufficient.
Yes.
और इनफैक्ट मतलब हम लोग जेई वाले बच्चों पे इतना लोड डालते हैं कि प्रैक्टिकली उसको हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करना इंपॉसिबल है।
हम्म
आप मॉड्यूल में जाओगे तो आपको चार चार एक्सरसाइज मिलेंगी।
हम्म
पीवाईक्यू वाली एक्सरसाइज में पचास पचास सवाल है, थर्ड एक्सरसाइज में पच्चीस सवाल है, सेकंड एक्सरसाइज में सत्तर सवाल है, फर्स्ट एक्सरसाइज में अस्सी से लेके या पचास से लेके सौ तक सवाल है।
हम्म
तो ये सारे क्वेश्चंस कंप्लीट करना along with DPP, along with this, और सारे लेक्चर आपने देखे हैं तो अच्छा ये सिर्फ एक सब्जेक्ट की है, Chemistry और Physics भी बची हुई है, तो दिस इज नॉट पॉसिबल।
यस।
तो आप इतना अगर मैनेज कर लेते हो एनी हाउ, हमेशा यही रहेगा एनी हाउ वाला, आपको जैसे तैसे मैनेज करना है, और अगर आप ये कर ले जाते हो थ्रू आउट द सेशन तो एक बहुत अच्छी रैंक आपकी तैयार हो जाएगी।
और जो आप पूछ रहे हो कि कब फिनिश होगा सिलेबस, तो इसके बारे में भी अभी डिटेल में बात करेंगे, कौन सा सिलेबस, मेंस का सिलेबस कब कराएंगे, फिर फेज टू में क्या करेंगे, तो डिटेल में बातें करेंगे, है ना।
पूरी जर्नी दिखाएंगे आपको एक
पच्चीस जैन तक आपका मेंस का सिलेबस एडवांस का पूरा वैसे तो हो जाएगा, पर अभी और डिटेल में बात करेंगे।
जी।
तो thank you so much sir. एक और पॉइंट था इसके अंदर कि जो आपको रोज डीपीपी मिलेगी, उन डीपीपी के अंदर आपके दस क्वेश्चंस तो होंगे आपके करंट टॉपिक के जो चल रहे हैं, तो दस क्वेश्चन तो आपके करंट टॉपिक से ही उठाएंगे जो आपका क्लास में चल रहा है। इसके सिवा उसमें चार क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन होंगे आपके प्रीवियस टॉपिक से जो आप, आप तक पढ़ चुके हो। तो डीपीपी के थ्रू भी आपका रोज रिवीजन कराएंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर Physics की बात करूं कि आप इलेक्ट्रोस्टैट्स पढ़ चुके हो, आप इलेक्ट्रिसिटी पढ़ चुके हो और आप मैग्नेटिज्म पढ़ रहे हो, और मैग्नेटिज्म में आज आपका मान लो एक पर्टिकुलर टॉपिक है, ईएमआई का टॉपिक चल रहा है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन आप पढ़ रहे हो या कुछ भी आप पढ़ रहे हो, एक पर्टिकुलर क्लास चल रही है और म्यूचुअल इंडक्शन का टॉपिक चल रहा है, तो उस दिन जो डीपीपी आएगी उसमें म्यूचुअल इंडक्शन के दस क्वेश्चन होंगे और चार क्वेश्चन आपके इलेक्ट्रोस्टैट्स, इलेक्ट्रिसिटी के कॉन्सेप्ट के भी होंगे। तो आपका कंटिन्यूअस रिवीजन चलता रहेगा, आप कभी भी कोई चैप्टर छोड़ नहीं सकते। आप नेक्स्ट चैप्टर पे आओगे, हम आपको परेशान करेंगे प्रीवियस चैप्टर के क्वेश्चंस दे देके, जो आपको मजबूर करेगा सोचने पे कि आपको एक्चुअल में पिछला चैप्टर आता है कि नहीं। बहुत से बच्चों को मैंने देखा है वो ओवर कॉन्फिडेंस में रहते हैं कि वो चैप्टर मेरा कंप्लीट हो गया, जिस टाइम वो चैप्टर पढ़ा था अच्छे से पढ़ा था, डीपीपी अच्छे से सॉल्व की थी, पर जब आगे बढ़े तो उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस करना बंद कर दिया, रिविजन करना बंद कर दिया। तो हम आपको फोर्स करेंगे रिवीजन करने पे। जब ये चार क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन आपसे नहीं बनेंगे तो आप जाके खुद से नोट्स खोलोगे, फिर से पढ़ोगे और फिर आके इन क्वेश्चन सॉल्व करोगे। तो इन सारे तरीके से आपका रिवीजन हम लोग ने यहाँ पे प्लान किया है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट चीज पे चलते हैं। तो पी से प्रैक्टिस, आर से रिवीजन, अब आते हैं ए पे और ए से है एनालिसिस। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा रिस्पेक्टेड राजवंत सर को कि वो आके बताएं कि what does analysis mean.
Actually मैं आप सभी लोगों को पता है कि जो पूरी प्रिपरेशन चलेगी वो धुआंधारी चलने वाली है, और हमारे बैक टू बैक अगर देखा जाए तो sir to be very true, जो बच्चों को पता भी होना चाहिए, हमारे सिक्स टू सेवन लेक्चर्स में आ, एक एक चैप्टर सबका खत्म होगा। मतलब पर वीक मेरा शायद Physics का एक हो रहा होगा, Chemistry का एक हो रहा होगा और मैथ्स का एक हो रहा होगा। अब आप बोलेंगे कि सर ये तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन रिक्वायरमेंट है क्योंकि हमें JEE मेंस फर्स्ट अटेम्प्ट से पहले अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। तो जो हमारा ये टॉपिक्स कवर होते जा रहे हैं, तो अभी हमारे टेस्ट के बारे में भी हम आपको बताएंगे। मेन चीज़ है कि बच्चा क्या करता है, सिर्फ पढ़ते हुए निकल जाता है, अब वापस मुड़ के कभी नहीं देखता कि भाई मैंने कितनी डीपीपीज मेरे को दी थी, कितना मेरे को मैंने उसको सॉल्व करी, मेरे सात लेक्चर आए थे इस वीक में, मेरे हुए कितने। तो यहाँ पर आपका एक स्टूडेंट डैशबोर्ड भी है ना सर हमारा, तो वो स्टूडेंट डैशबोर्ड में आपको सारा डेटा रहेगा कि आपने कितने लेक्चर्स देखे, कितनी डीपीपीज आपने सॉल्व करी।
यस,
और उसका मैं आपको अभी एक एडवांटेज बता रहा हूं, बाद में रोना मत। हम उस डेटा को एनालाइज करेंगे और बीच में कुछ मेंटरिंग प्रोग्राम भी हैं हमारे, उसमें कुछ बच्चों को उसका बेनिफिट, अगर आप देख ही नहीं रहे हो तो sir this will be a punishment for the students.
yes,
आप लेक्चर देख नहीं रहे हो, आप डीपीपी कर नहीं रहे हो, फिर आप कह रहे हो सर मेरे को आगे बढ़ना है, तो वो पॉसिबल नहीं है। जो मेहनत करेगा उसका हमारे पास हंड्रेड परसेंट सपोर्ट है। तो एनालिसिस आपके लेक्चर्स की भी है, डीपीपीस की भी है, स्टूडेंट डैशबोर्ड आपको दिया जाएगा। उसके बाद आपका एक Test Analysis भी है, क्योंकि कई बच्चे टेस्ट को ढंग से एनालाइज ही नहीं कर पाते, उनको पता ही नहीं होता सर मैंने टेस्ट दे दिया, मार्क्स आ गए, बस मेरा रैंक कम आ गया सर, मैं परेशान हूं। अरे भाई ठीक है तू परेशान है, लेकिन तेरे को करना क्या है, उस, उसमें जाके देखना पड़ेगा किन किन टॉपिक से टेस्ट आया, क्वेश्चंस किन किन टॉपिक से थे, किस टॉपिक में तूने ज्यादा टाइम ले लिया, किस टॉपिक की रिक्वायरमेंट ज्यादा थी तेरे को, तेरे को ज्यादा प्रैक्टिस करने चाहिए थे। तो एक प्रॉपर एनालिसिस हमारे पास है, Test Analysis. यकीन में आपने सर बहुत इलेबोरेट फॉर्म में बताया है, I होप दिखाएंगे आप।
हम्म, अभी दिखाता हूं, अभी दिखा देता हूं।
हाँ, तो यहां पर आप देखेंगे बेटा जो हमारा Test Analysis है, मैं इसका आप सभी लोगों को एक बात बोलूंगा, आपको सर इसमें ना लालच बहुत आता है कि मैं इसका भी देख लूं एनालिसिस, इसका भी देख लूं एनालिसिस, इसका भी एनालिसिस देख लूं।
हाँ। हाँ।
फिर प्रॉब्लम क्या होता है ना, बच्चा दो दो घंटे लगा देता है एनालिसिस करने में।
हाँ।
तो आप सभी लोगों को क्या करना है, एक बेसिक एनालिसिस जो आपको रिक्वायरमेंट होती है कि यार इन इन टॉपिक्स का मेरा टेस्ट आया था, मुझे किस टॉपिक्स को और अच्छे से रिवाइज करना है, उतना आइडिया आप हमारे Test Analysis से लेके, ठीक है, एक बार नहीं लगा है कोई नहीं, वैसे सर ने यकीन वाले में प्रॉपरली एक्सप्लेन किया भी था, अगर आपको चाहिए होगा तो वहां से भी आप देख सकते हैं सर, ठीक है, नहीं तो एक बार कम्युनिकेट कर लेते हैं।
इसमें लगा नहीं अभी। Test Analysis लगा नहीं है इसमें, नहीं। यस यस यस, मैं पूछता हूँ।
तो बेसिकली क्या है कि आपको टेस्ट का एक आइडिया होना चाहिए यार। जैसे मान लो तीन चैप्टर्स का, तीन चैप्टर्स का मेरा टेस्ट हुआ और उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स आए थे, सर मार्क्स कम आए, अरे कौन से टॉपिक्स को और अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि हम लोग प्रैक्टिस शीट दे रहे हैं, उसमें और कौन से क्वेश्चंस लगा लूं सर कि जिससे बेस क्लियर हो जाए, सर पीवाईक्यूज को कितने अच्छे से कर लूं। तो ये सारी चीजों की एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। आपका सिक्स डेज लेक्चर चल रहा है, सेवेंथ डे आपका टेस्ट है। टेस्ट देने के बाद ये नहीं कि सर मैं तो जा रहा हूं सोने के लिए, ठीक है, उसके लिए नहीं होगा, ठीक है। आपको एक डेढ़ घंटा लगेगा अप्रॉक्सीमेटली तीनों सब्जेक्ट को एनालाइज करने में। आप अपनी टेस्ट की कॉपी अलग बनाइएगा, ठीक है, कि एनालिसिस जो आप कर रहे हैं उसको आप सेपरेट आउट करिएगा, जिससे आप बाद में ये चीज देख पाए कि आपकी कहाँ कमियां रह गई थी। तो ये जो कमी बताने वाली बात है ना, क्योंकि अब देखो टू बी वेरी ट्रू कि हम लोग सभी को कमियां बैठ के सॉल्व नहीं करा सकते। हमने आपको एक टूल दिया है, एडटेक का यही फायदा है, हमने आपको एक टूल दिया है कि जहां पर आपको लगे, जैसे आपका एक पर्टिकुलर टेस्ट हुआ, बहुत आपने सोचा था मेरे हंड्रेड आने चाहिए थे, आपने वन फिफ्टी स्कोर करा, जरूरी नहीं है कि आप डेढ़ घंटा Test Analysis देख के करते रहें, लेकिन यस अगर आपके मार्क्स कम हो रहे हैं तो आपको यह पता होना चाहिए कि मेरे को किस टॉपिक पे प्रैक्टिस और करनी है, वहां से सीख के आप उसकी प्रैक्टिस करिए, बस सिंपल सी बात यह है, ठीक है sir।
हम्म, yes, thank you so much sir. तो ये Student Parent Dashboard की जस्ट जो बात कर रहे हैं, तो सभी बच्चों को बता दूं कि अगले दस दिन में Student Parent Dashboard लाइव हो जाएगा। हम लोगों ने लाइव किया था, पर ऐप और वेब के अंदर एक टेक्निकल फॉल्ट है जिसके चलते वो नहीं हुआ है, हमारी टीम लगी हुई है। तो नेक्स्ट टेन डेज के अंदर आपका Student Parent Dashboard लाइव होगा। वो कुछ इस प्रकार का दिखेगा आपको। आप आए, आपने माई डैशबोर्ड को एक्सप्लोर किया, अब आपको दिख रहा है कि आपने कितने लेक्चर देखे, आपने तीस लेक्चर हो गए हैं आपकी क्लास में, आपने सिर्फ पंद्रह लेक्चर उसमें से देखे हैं।
फिर हमने देखा कितने चैप्टर कंप्लीट हुए हैं, पांच में से सिर्फ दो ही चैप्टर आपके कंप्लीट हुए हैं। कितना वॉच टाइम है आपका, बारह घंटे का वॉच टाइम है। ये आपको बता दिया लेक्चर के बारे में, है ना। अब इसके बाद आए आप डीपीपी के ऊपर, आपने देखा तो आपने तीस में से अठारह डीपीपी ही सॉल्व किए, तो आपके सामने आपकी रिपोर्ट हमेशा आपको दिखती रहेगी। आप ये नहीं बोल सकते हो मैं सब कर रहा हूं फिर भी नहीं हो रहा, ये आपको सच्चाई रोज आपको आपका आईना दिखाएगा। फिर आपने देखा तीन सौ क्वेश्चन डीपीपी में थे, मैंने अभी तक डीपीपी के तीन सौ में से एक सौ बहत्तर क्वेश्चन किए हैं। फिर मत बोलना कि मेरा जेई क्यों नहीं निकला, बहुत सिंपल है, है ना। करेक्ट कितने किए हैं मैंने, अट्ठावन परसेंट क्वेश्चन मैंने सिर्फ करेक्ट किए हैं, सौ क्वेश्चन करेक्ट हैं। मेरे अट्ठावन परसेंट क्वेश्चन ही करेक्ट हो रहे हैं, मेरे बयालीस परसेंट क्वेश्चन गलत भी हो रहे हैं, तो नेगेटिव मार्किंग में तो मैं अलग फंसा हूं। आगे बात करें टेस्ट का एनालिसिस, आपने टेस्ट कितने अटेम्प्ट किए हैं, तीस में से पंद्रह ही टेस्ट अटेम्प्ट किए हैं, हो सकता हो भगवान करे आप पूरे करो। एक्यूरेसी क्या चल रही है, सत्तासी परसेंट, एक्यूरेसी भी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। एवरेज स्कोर कितना है आपका, उन्यासी परसेंटाइल एवरेज स्कोर है, तो ये तो आप फंसे हुए हो अभी। एवरेज टाइम पर क्वेश्चन कितना लग रहा है आपको, बारह सेकंड एवरेज टाइम पर क्वेश्चन लग रहा है, तो ये तो खैर प्रैक्टिकल नहीं है, आप डेफिनेटली कुछ तो गलत कर रहे हो। तो टेस्ट वाइज परफॉर्मेंस चलते हैं, आओ अंदर देखते हैं टेस्ट वाइज कैसा परफॉर्म कर रहे हैं और डिटेल में चलते हैं। यही शायद राजवंश सर कह रहे थे। तो इसके अंदर देखो ये टेस्ट तुम्हारा अटेम्प्टेड लगा है। अब ये परफॉर्मेंस एनालिसिस होगा आपके लाइव टेस्ट के अंदर। तो ये परफॉर्मेंस आप तब एनालाइज कर सकते हो जब आप गिवन विंडो के अंदर टेस्ट दोगे, यानी जो टेस्ट का टाइम है उसी टाइम पे टेस्ट दोगे, तब आप इसका पूरा डिटेल एनालिसिस देख सकते हो। तो मैं चलता हूं इसके अंदर, तो इसका मैं सेपरेट वीडियो पूरा आपको करके दिखा दूंगा। मैंने यकीन के जब लॉन्च कर रहा था तो मैंने पूरा Test Analysis बताया था, तो ओरिएंटेशन में फिर पूरा Test Analysis आपको दिखाते हैं हम लोग। हाँ, ये हर बैच के लिए नहीं, लक्ष्य बैच हो गया, अर्जुना हो गया, आपके जितने भी बैचेस हैं सभी के अंदर Test Analysis है। Student Parent Dashboard यहां से नेक्स्ट टेन डेज में आएगा। टेक टीम ने मुझको सेवन डेज प्रॉमिस किया, मैं आपको इसीलिए टेन डेज बोल रहा हूं। थोड़ा सा मिसकम्युनिकेशन था, थोड़े से टेक प्रॉब्लम्स थे। तो टेन डेज के अंदर Student Parent Dashboard भी आपको मिलने वाला है और Test Analysis सारे बैचेस के अंदर और Student Parent Dashboard सारे बैचेस के अंदर आपको मिलेगा। pw के ऑनलाइन बैचेस में मिलेगा, pw के ऑफलाइन बैचेस में मिलेगा, हर जगह है ये। और टेस्ट का कंप्लीट एनालिसिस हम लोग देखेंगे, ओरिएंटेशन में लेके आएंगे, पूरा आपको डिटेल में दिखाएंगे। इतना अच्छा एनालिसिस है ना कि आपको एक क्वेश्चन में कितना टाइम लगा, टॉपर कितना टाइम लगा, एवरेज बच्चों कितना टाइम लगा, आप कितनी एक्यूरेसी कर रहे हो। पर जैसा कि राजवंश सर ने बोला, बहुत ज्यादा आप उसमें एनालिसिस में बहुत ज्यादा भी नहीं घुस सकते हो। ऊपर ऊपर से आपको सबसे जो अच्छी चीज मेरे को लगी Test Analysis के अंदर, वो है आपको आपका वीक टॉपिक और स्ट्रॉन्ग टॉपिक पता चल जाएगा। तो आप बोलते हो ना सर पता ही नहीं मेरा क्यों गलत हो गया, दो क्वेश्चन इसके गलत हुए, एक उसका गलत हुआ। आप ऑप्शन रहते हो कि ये पर्टिकुलर टॉपिक के सारे क्वेश्चन सही कर दूंगा, तो वो दिखाएगा कि ये टॉपिक तेरा सही है भाई, एक ही गलत किया है, दूसरे टॉपिक के तूने पांच क्वेश्चन गलत कर रखे हैं। तो तुम्हारा वीक और स्ट्रॉन्ग पॉइंट तुम्हें बताता रहेगा। यहां आए तो आपको Formula Sheets भी दिखा दें, तो कुछ इस तरह की Formula Sheets आपको दिखेगी बैच के अंदर। हर चैप्टर के एंड में आपको Formula Sheets मिलेगी इस तरह की, देख रहे हो पूरा स्ट्रक्चर ऑफ एटम एक पेज में समराइज कर दिया। केमिकल बॉन्डिंग एंड स्ट्रक्चर, ये थोड़ा बड़ा चैप्टर है, दो पेज में समराइज हुआ। इसी तरह से आपको चैप्टर के बाद कुछ Mind Maps भी मिलेंगे, इस तरह के Short Notes और माइंड मैप भी आपको मिलेंगे, जिसके अंदर सारे फॉर्मुलेज और सब कुछ एक जगह समराइज किया है, सारा आपको बताया गया है सारी चीजें। और इसी तरह से जैसे आपने देख लिया क्या क्या हो गया, Student Parent Dashboard आपने देख लिया, कितने लेक्चर अटेंड किए, कितनी डीपीपी की, कितने टेस्ट दिए। आपको Mind Map मिलेगा जिससे पूरा चैप्टर समराइज हो जाएगा। आपको फॉर्मूला शीट मिलेगी जिससे अगेन पूरा चैप्टर समराइज होगा फॉर्मूले के टर्म्स में। और इसी तरह से आपको क्लास नोट्स भी मिलेगा, समरी नोट्स क्लास का, इससे भी पूरा चैप्टर समराइज होगा। पर मैं फिर से बोलता हूं, सबसे बेस्ट होगा कि इस तरह के फॉर्मूला शीट आप खुद से बनाओ। जब भी आप क्लास अटेंड करो तो अपनी दो कॉपी रखो, चाहे Physics हो, चाहे मैथ्स हो, चाहे Chemistry हो। एक आपकी मेन कॉपी जहां आप क्लास के नोट्स ले रहे हो, एक सेपरेट कॉपी जहां आप अपने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को नोट करोगे, जो आपकी रिवीजन कॉपी बनती है, सबसे बेस्ट वो होता है। तो ये सारी चीजें हैं। चलते हैं वापस कहानी की तरफ और आपको Test Analysis हम लोग पूरा दिखाएंगे ओरिएंटेशन वीडियो में। तो आगे बढ़ते हैं। तो P for practice, R for revision, A for analysis and Y is for yourself. And respected Rahul sir आएंगे और एक्सप्लेन करेंगे कि आपकी क्या वैल्यू है यार, सब कुछ हो जाए और आप नहीं हो तो क्या होगा। तो राहुल सर आएंगे।
तो सर इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, यही नहीं आप कोई भी काम कर रहे हो अपनी लाइफ में, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि यार वो काम करने के लिए आप कितनी शिद्दत से जुटे हुए हो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पर यह भी है कि आपको कितना विश्वास है कि यार मैं ये काम कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, है ना। तो सबसे पहली चीज तो आप ये विश्वास लेके आइए इस बैच में कि हाँ यार मैं jee का एग्जाम में अच्छे मार्क्स अटेन कर सकता हूं, मैं 99 प्लस परसेंटाइल में इस, इस ये जो एग्जाम है इसमें बिल्कुल बड़े आराम से ला सकता हूं। वैसे आराम का मतलब यहां पर यह नहीं है कि बड़ा मतलब सोते हुए मजे से हो जाएंगे, ऐसा नहीं होगा, इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन जो विश्वास वाली बात है सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। एक तो सबसे चीज खुद पे विश्वास रखो, दूसरी चीज यहां पर जितने भी टीचर्स आपकी इस बैच में क्लासेस लेने वाले हैं यार उन पे विश्वास करो, वो जैसे जैसे आपको कहते जाए ना वही चीज वैसे वैसे करते रहो, है ना। बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चा अपना ज्यादा दिमाग लगाने की कोशिश करता है, वो आपके पास ज्यादा टाइम है नहीं, क्योंकि आप सोचो तीन क्लासेस आपके पास हो रही है सिक्स आवर्स, सो बहुत सारे बच्चे यहां पर ऐसे होंगे सर जो सिर्फ और सिर्फ टीचर को फॉलो कर रहे होंगे, और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जो यूट्यूब पे जाके सर्च कर रहे होंगे कि who is the best teacher of this, who is the best teacher of this, जो यहां से कौन अच्छा पढ़ाता है, किसने अच्छी रैंक निकाली हुई है।
हम्म। हम्म।
और वहीं पर एक बच्चा जो सिर्फ प्रॉपर फोकस के साथ पढ़ाई कर रहा है, जब अल्टीमेटली रिजल्ट आएगा ना तो जिसका ध्यान था, जो कॉन्सेंट्रेटेड था, वो एग्जाम में हमेशा अच्छा करेगा, है ना। तो ये फालतू का आपके पास टाइम वेस्ट करने का है भी नहीं टाइम। आपके पास जितने भी टेस्ट हैं, आपके पास मॉड्यूल है, आपका डीपीपी है, उसको सॉल्व कीजिए। और इंपॉर्टेंट चीज है खुद पे विश्वास रखिए कि हाँ यार मैं इस एग्जाम के लिए बना हूं, चाहे वो jee मेंस है या फिर चाहे एडवांस है, और वो एग्जाम मेरे से जो भी चीज मांगता है वो सारी चीज मैं करने के लिए तैयार हूं। और अपने आप को कंग्रेचुलेट कीजिए, जैसे सर ने पहले भी बोला कि आप बहुत सारे लोगों से पहले भी आगे निकल चुके हो।
आप हो सकता है आप में से बहुत सारे बच्चे इस समय जो भी आपका स्कोर है उस स्कोर पे कोई भी एक कॉलेज ले लेते, आपको एक प्राइवेट कॉलेज मिल जाता, वहां एडमिशन हो जाता, लाइफ आपकी बहुत सॉर्टेड होती और अभी तक बहुत मजे से हो सकता है कॉलेज में चले भी गए होते। लेकिन वो चीज आपने पाथ चूज नहीं किया, आपने चूज किया है iit, आपने चूज किया एक अच्छा एनआईटी, तो यार उसके लिए तो आपको मेहनत भी उसी हिसाब से करनी पड़ेगी।
So thank you so much sir. और सर जो चीज़ बोल रहे हैं कि आपको खुद पे भरोसा करना होगा, खुद से मेहनत करनी होगी। इसके सिवा जो भी प्रॉब्लम होगी, जैसे बहुत से बच्चे अभी शायद नए जुड़े हैं, बोल रहे हैं क्या बेसिक से पढ़ाओगे, इसका जवाब हम लोग ने थोड़ी देर पहले दिया है। बहुत बेसिक से पढ़ाएंगे, ये मान के चलेंगे कि आपके इस बार 40 परसेंटाइल, 50 परसेंटाइल ही आ रहे हैं, 30 परसेंटाइल आ रहे हैं। और जो आज हम लोग पूरी बात करने वाले हैं वो यही करने वाले हैं कि कैसे 50 परसेंटाइल से 99.9 परसेंटाइल तक जाना है हमको। इसी का सारा डिस्कशन होगा कि how we can go from 50 percentile to 99.9 percentile. सुनने में बड़ा अट्रैक्टिंग लगता है और लगता है हो जाएगा, हो जाएगा। आसान नहीं, आसान नहीं है, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। और उसीलिए सारे टीचर्स आपको सारी बातें बता रहे हैं कि your self, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, आप खुद हो। तो आपको खुद पे भरोसा रखना है और अपने बैच पे भरोसा रखना है, अपने कंटेंट भरोसा रखना है, इधर उधर कंटेंट के लिए नहीं भटकना है। और कोई क्वेरी? ठीक है, इसके बाद आगे चलते हैं। So next A stands for advancement. तो एल, uh, अच्छा मेरे को ही बताना है, thank you so much. So advancement क्या है? एडवांसमेंट कुछ हम करेंगे, जैसे मैंने आपको कुछ फीचर्स बताए कि टेस्ट का डिटेल एनालिसिस आपके लिए हम लोग यहाँ पे लेके आए, Student Parent Dashboard हमने बनाया जिसके अंदर आप डेली ट्रैक कर सकते हो कि आप कैसा कर रहे हो, लेक्चर देख रहे हो कि नहीं, डीपीपी कर रहे हो कि नहीं, टेस्ट दे रहे हो कि नहीं। क्वेश्चन लेवल पे आप खुद को एनालाइज कर सकते हो कि आप एवरेज बच्चों से ज्यादा टाइम तो नहीं ले रहे हो, इसका मतलब वो टॉपिक आपका पर्टिकुलर वीक है, आपको और इंप्रूव करना है। एक्यूरेसी लेवल पे देख सकते हो कि यार आप सवाल तो बहुत सारे करते हो, आप 90 में से पचासी, 85 क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर देते हो हर बार, पर 85 क्वेश्चन में से आपके तीस क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, तो आप उसको अगर इंप्रूव कर लो तो आपकी निगेटिव मार्किंग इंप्रूव हो जाए, और वो कितना बड़ा फैक्टर है, तीस क्वेश्चन की नेगेटिव मार्किंग बच जाए तो। तो इस तरह की कुछ एडवांसमेंट हम लोग बैच के अंदर लेके आए। हम लोग इसके साथ हम लोग क्लास के अंदर आप देखो तो लाइव पोलिंग लेके आए हैं, जिसके अंदर आप पोल के थ्रू टीचर के साथ पार्टिसिपेट करते हो, टीचर बोर्ड पे एक क्वेश्चन लिखता है, एबीसीडी ऑप्शन आप मार्क करते हो। इसके साथ अगर एडवांसमेंट की बात करें तो पॉपुलर डाउट्स का कॉन्सेप्ट लेके आए, तो ये सारी चीजों पे हम लोग वर्क कर रहे हैं, थ्री डी मॉडल्स लेके आए, और इन सारी चीजों पे भी हम लोग बहुत काम कर रहे हैं। तो कुछ एडवांसमेंट हम लोग कोशिश करते रह रहे हैं और हमेशा कोशिश करते रहेंगे। आगे बढ़ते हैं। So the next point is S stands for strategy, and I will request Faizal sir to come here and explain about strategy. और शायद स्ट्रेटजी पे ही सारी अब आगे कहानी है।
सर ये तो हाँ, मुझे ये लग रहा है ये जो प्यारा सा मॉडल बनाया गया है, अब वही स्ट्रैटेजी हमारी, हमें तो बच्चों को शायद ये स्ट्रैटेजी देनी है कि सांस कब लेनी है अब और खाना कब खाना है, है ना।
हाँ,
अब वो स्ट्रैटेजी की जरूरत पड़ रही है बिकॉज बड़ा ही अच्छा अब प्लान समझ में आ रहा है। अब बेसिकली जो स्ट्रैटेजी है वो सिर्फ यही है कि आ, हर तरह के बच्चे को केटर करना है। वो बच्चा जो बहुत, जिसने सोचा है उसको करना है लेकिन उसकी तैयारी अभी उसने नहीं की, उसको बहुत ज़्यादा कुछ आता नहीं है, वो खुद भी पजल्ड है कि मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जिनकी अभी परसेंटाइल अच्छी है, वो अपने परसेंटाइल को और बूस्ट करना चाहते हैं। वो जितनी भी प्लानिंग यहाँ पर दिखाई जा रही है वो सारी हमारी स्ट्रैटेजी उन सारे ही लोगों के लिए है जो, जो अभी किसी भी जगह पर स्टैंड कर रहे हैं। मेरा मानना सिर्फ इतना है कि स्ट्रैटेजीज जितनी भी बनाई जाएंगी वो सारी स्ट्रैटेजीज आपके फायदे के लिए होंगी। ये जितनी भी स्ट्रैटेजीज बनाई गई हैं वो सारी की सारी आपके फायदे के लिए ही बनाई गई हैं। एक चीज क्लियर है, जो भी आप रिजल्ट निकालेंगे उसके लिए आपको सेक्रीफाइसेस बहुत ज्यादा करने पड़ेंगे। ये जो स्ट्रैटेजीज हैं, इन स्ट्रैटेजीज में अब बोलने में सब कुछ ठीक लगता है कि भाई हम आपके लिए ऐसा ऐसा कर रहे हैं, हम प्रैक्टिस शीट देंगे, हम मॉड्यूल भी देंगे, लेकिन इन सब के पीछे एक बहुत बड़ी चीज है, वो है आपके सेक्रीफाइसेस। इसमें कोई शक नहीं है कि आप छह घंटे की क्लास के बाद अगले छह सात घंटे रेगुलर स्टडीज को दे पा रहे हैं या नहीं दे पा रहे हैं, ये सबसे बड़ी बात। मतलब मेरा मानना ये, मैं अपने बच्चों को भी हमेशा स्टूडेंट्स को यही बोलता हूं, कमरे के अंदर बंद होना पड़ेगा, बाहर वालों को यह पता ही नहीं चलना चाहिए कि वो बच्चा गया कहां। साल भर बाद कमरे के बाहर निकलेंगे और उनको बताएंगे ये कर रहे थे iit का ये रिजल्ट। खाना भी मम्मी दरवाजे के नीचे से थाली फेंकेंगी और आप थाली के बाहर जो है दरवाजे, ये बिना इसके काम ही नहीं चलने वाला। आप समझिए, बिना इतनी मेहनत किए इस एग्जाम को क्रैक करना मुश्किल है, बल्कि और ज्यादा मेहनत, जितना मैंने बोला है इससे भी ज्यादा सेक्रीफाइसेस की जरूरत पड़ेगी। कुछ बच्चे कहते हैं सर खेलना कूदना जरूरी है पर्सनल डेवलपमेंट के लिए, ऐसा वैसा। मैं तुम्हें बताऊं कुछ जरूरत नहीं है। एक साल बाद ना तुम बूढ़े होने वाले हो, ना जमाने से बीएमडब्ल्यू हटने वाली है, ना आईफोन बनाना बंद होने वाले हैं, सब कुछ वैसे का वैसा ही होने जा रहा है। एक साल बाद दोबारा बाहर निकलेंगे, आईफोन का सत्रह मॉडल चल रहा होगा, बीएमडब्ल्यू की आठवीं नवी सीरीज निकल चुकी होगी, सब कुछ बढ़िया रहेगा। आप तब कर लीजिएगा। एक बार iit चले गए तो आप समझ भी नहीं सकते कि इतने ज्यादा, इतने ज्यादा जितने सेक्रीफाइस आप करेंगे वो इतने फोल्ड्स आपको बढ़ के मिलेंगे। मतलब एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, मुझे बैडमिंटन खेलने की बड़ी आदत थी, बहुत अच्छा बैडमिंटन खेला करता था, ऐसा मुझे लगता था। iit पहुंचे, रुड़की में एडमिशन हुआ था तो रुड़की पहुंचे, वहां पर अपना बल्ला उठाया और कोर्ट को ढूंढने चले गए कि भाई बैडमिंटन कोर्ट कहां है, तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा था, क्योंकि मेरा तो अंदाजा यही था कि वो घास वास वाला अपना पोल वोल गाड़ के कहीं खड़े होंगे, कुछ पता नहीं चल रहा। लोगों ने बताया बिल्डिंग है, जाके देख लीजिए। मैंने कहा बिल्डिंग में थोड़ा क्या खेला जाता है ये बैडमिंटन। उन्होंने कहा सर आप अंदर तो जाइए। अंदर जब आप गए तो आपने देखा लाइन से पांच कोर्ट्स हैं, इंडोर कोर्ट्स, शाय शाय शटल की आवाज आ रही। और जब देखा कि भाई खेलने वाले कौन है तो पता ये चला कि उनमें से एक आदमी जो है वो नेशनल जूनियर चैंपियन था, एक उसका रनर अप था। चुपचाप बल्ला लेके वापस आ गए, ये सोच के कि भाई अपने मतलब का नहीं। मैं, मैं ये बताना चाह रहा हूं, वहां सारे लोग सिर्फ पढ़ने वाले ही नहीं थे, वहां वो सारे लोग मिलेंगे तुम्हें। तुम्हें डेवलपमेंट की बात करते हो, तुम एक्चुअली क्या डेवलपमेंट होती है तुम iit जाके सीखो। तो मेरा मानना सिर्फ ये है, मेरा मानना सिर्फ ये है कि ये जितनी भी कोशिश की जा रही है ये सब तुम्हें आप तुम्हें डेवलप करने के लिए की जा रही है। तो ये स्ट्रैटेजीज यही है यार, आंख बंद करके हम लोग पे भरोसा करो, कोशिश हमारी हर स्टेप यही रहेगा जिससे तुम्हें मैक्सिमम फायदा मिल सके। ठीक है, thank you.
ठीक है sir, thank you so much sir.
और आगे बढ़ते हैं। अब हमारा 50 परसेंटाइल से 99 परसेंटाइल तक का सफर शुरू होगा और हम लोग बातें करेंगे फेज वाइज। तो हमारा जो सबसे पहला फेज है, लर्निंग फेज है, वो हमारा जून से स्टार्ट होके कब तक जा रहा है?
10 जनवरी तक सर।
10 जनवरी तक जा रहा है। तो सचिन सर आ जाएं, इसको आप समझाएं क्योंकि आप लोग ने ये पूरा प्लान बनाया है। तो आप ही लोग बताएं कि ये फेज वन क्या है। आप ये भी ले लें एक सेकेंड।
अच्छा, इसमें एक जो है ना वो इंटरेस्टिंग डाउट ये आ रहा है कि सर आपने यहाँ पे लिखा है कि 99 परसेंटाइल सिर्फ 100 क्यों नहीं लिखा?
हाँ हाँ, हंड्रेड क्यों नहीं लिखा? हाँ,
तो देखो भैया, कोई भी प्रोडक्शन हाउस में चले जाओ, वो सिर्फ आपको फिल्म ऑफर कर सकते हैं, ऑस्कर खुद लेके आना होता है, ठीक है, समझ में आया?
क्या बात है, ये <laughs>
ये मैंने अभी सोचा। तो 99 परसेंटाइल तक पहुंच जाओगे, मतलब अब जो है वो तुम्हारे थोड़े बहुत ही चांसेस कम बचे हैं मतलब पास करने के, ठीक है। 99 परसेंटाइल तक हमारा रोल है, उसके बाद में खुद खुद का जो रोल है ना वो आपको जोर लगाना पड़ेगा, तो 100 परसेंटाइल भी पहुंच जाओगे। और बहुत सारे हमारे मतलब जो रिजल्ट्स आए हैं उसमें बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके सब्जेक्ट वाइज अगर देखोगे तो 100 परसेंटाइल उनके हैं, ठीक है।
राइट।
तो यहां तक पहुंच गए, उसके आगे बस हल्का सा ही गैप है, तो पहले यहां तक पहुंचते हैं। यहां पर स्टार्ट होगा बेटा 7 जून से आपका बैच स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। और उसके बाद में हम लोग चलेंगे फेज वन, क्योंकि अब देखो जितने भी आप कहीं पर भी, मतलब मैं बोलूँ कि नहीं बोलूँ, कहीं भी जाओगे ऑफलाइन में एडमिशन लेने कहीं भी, तो वो ये बोलते हैं कि हाँ JEE मेंस एडवांस की तैयारी करवाते हैं, फीस जमा हो जाती है। बट आप ध्यान से देखोगे तो कभी भी कोई भी कोचिंग, इनफैक्ट कोई भी आपको एडवांस तक की प्लानिंग कोई नहीं बताता। आपको सिर्फ ये बोला जाएगा फर्स्ट अटेम्प्ट, उसके बाद में सिर्फ रिवीजन क्लास चलेगी, वो भी धीरे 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 मिनिमाइज होती जाती है, बच्चे खुद ही पढ़ाई करते हैं। यहां पर जो आपकी प्रिपरेशन है वो वहां से स्टार्ट होकर सीधा सीधा एडवांस तक, कौन से लेक्चर आएंगे, किस फ्रीक्वेंसी के साथ आएंगे, कितने टेस्ट होंगे, सारी यहां तक की प्लानिंग की है। आई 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 बिलीव कि आप लोग यहां तक जरूर पहुंचेंगे, ठीक है, सिर्फ यही मत रुक जाना। सात जून से स्टार्ट होगा, आठ महीने अप्रॉक्स हमें मिलने वाले हैं, अगर हम ये मान के चलें कि पंद्रह जनवरी को पेपर होगा इस बार के हिसाब से, ठीक है। बाकी जेई वाले, एनटीए वाले ज्यादा समझदार हैं, वो जब अनाउंस करेंगे तभी हम उसके हिसाब से मॉडिफाई अपने आप की स्पीड जो है वो एडजस्ट कर लेंगे। बट सात जून से लेके बीस या पंद्रह जनवरी तक हमारे पास अप्रोक्सीमेटली आठ महीने, ये हमारा फेज वन है। और इसमें मेंस लिखा हुआ है, बट डजेंट मीन कि हम सिर्फ मेंस बढ़ाएंगे, ठीक है, सारी प्रिपरेशन मिक्स करके चलेगी मेंस एडवांस की। और जैसे ही आपका फर्स्ट अटेम्प्ट हो जाएगा, फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद में फिर आपकी क्लासेस चलेगी, फेज टू स्टार्ट होगा, जिसमें सेकंड अटेम्प्ट के लिए एक, एक आपकी रिवीजन होगी। अब कुछ लोग बोलेंगे सर आप पंद्रह जनवरी को सिलेबस खत्म करवाओगे, बीस या पच्चीस से हमारे एग्जाम है, तो उसके लिए हम लोग जेई वाला चैनल पे या हमारी महामैराथन या महा रिवीजन सीरीज होती है उस पर आप हमें ज्वाइन कीजिए, तो एक आपका इंस्टेंट रिवीजन हो गया। जैसे ही आप फर्स्ट अटेम्प्ट देके आओगे, फर्स्ट अटेम्प्ट से लेके सेकंड अटेम्प्ट तक हमारे पास करीबन करीबन दो महीने हैं, और वो दो महीने हम लोग रिवीजन में डालेंगे, मेंस प्लस एडवांस रिवीजन, वो भी प्रैक्टिस शीट्स के थ्रू होगी, अगली स्लाइड पे लिखा हुआ वो सारा। और जैसे ही सेकंड अटेम्प्ट खत्म हुआ, उसके जैसे ही पेपर खत्म होगा उसके बाद में हम लोग वापस से जुट जाएंगे एडवांस की पढ़ाई के लिए और एडवांस की आपकी प्रिपरेशन करवाई जाएगी। और मान के चल रहे हैं कि जून के फर्स्ट वीक में या सेकंड संडे को आपका पेपर होने वाला है, तो 8 जून के करीब आपका पेपर होगा। This is projected, ये मत बोल देना कि मैं पहले अनाउंस कर रहा हूं, ठीक है। तो ये प्रोजेक्टेड है सारी की सारी जर्नी। 3 फेज में इसको बांटा गया है। अभी आपका फेज 1 स्टार्ट होने वाला है, फिर फेज 2 फर्स्ट और सेकंड के बीच में, और फेज 3 सेकंड अटेम्प्ट के बाद में जेई एडवांस तक, और फिर ये आगे iit का बोर्ड तो आप देख ही रहे हो, ठीक है। हाँ, कुछ लोग पूछ रहे हैं कि सर 15 दिन में क्या करें। <laughs> 15 दिन में बेटा आप स्टडी टेबल पे बैठने की प्रैक्टिस करो। jee वाला हमारा चैनल है, सिटिंग कैपेसिटी बनाइए प्लीज, क्योंकि शुरू शुरू में ज्यादा देर बैठने से अलग अलग टाइप की बीमारियां भी हो सकती है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, आप अभी से बैठना स्टार्ट कीजिए उस स्टडी टेबल पे। बैठना बड़ा ही हेक्टिक टास्क है। हाँ, jee वाला चैनल से आप लेक्चर्स देख सकते हैं।
आप Physics में यूनिट्स एंड डायमेंशन बहुत आसान होता है, basic maths, basic maths and units and dimension आपके पास पंद्रह दिन है, और अपने jee वाला चैनल पे बहुत ज़्यादा कंटेंट है, उसमें भी आप जाके देख सकते हैं।
basic Mathematics
और प्लस Physics Chemistry मैथ्स में कुछ ऐसे टॉपिक्स होंगे जिसमें आपको थोड़ा बहुत कमांड होगा, जो आपको लगता है कि आपने आता है, तो अभी के लिए आप jee वाला से अगर आप चाहें तो वहां से प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। हमारी परसेंटाइल बूस्टर वो भी थी, वहां से पीवाईक्यूज लगाना चाहें, जो चीज़ आपको लगता है कि आपको आती है तो उसको आप अभी प्रिपेयर कर सकते हैं, सो that जब बैच में चल रहा होगा तो थोड़ा सा आप रिलैक्स करके अपना बैकलॉग कवर कर पाए, ठीक है। तो if you want to utilise, अच्छी बात है कि आप पंद्रह दिन पढ़ना चाहते हैं, ये बहुत अच्छी बात है। जो आपको आता है आप एटलीस्ट उतना रिवाइज करके रखें।
6 घंटे की सिटिंग कैपेसिटी,
हाँ, और छह घंटे की मिनिमम सिटिंग कैपेसिटी आप पढ़े, ये नहीं कि पंद्रह दिन के बाद सात जून से स्टार्ट हो रहा है, पंद्रह दिन हम अभी मस्ती कर लेते हैं, सात जून से पढ़ेंगे, आप बैठ ही नहीं पाओगे, दो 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 घंटा आएगा, फिर वो टाइम अप टाइम अप आप लिखने लग जाओगे।
फिर तुम तीसरी क्लास के लिए बोलोगे कि इसको मैं रिकॉर्डेड रात को देख लूंगा, और वो रात कभी नहीं आएगी। तो अभी कोशिश करो 6 घंटे के कोई भी लेक्चर, कोई भी मतलब बेसिक Mathematics Physics में भी काम आती है, बेसिक Mathematics मैथ्स में भी काम आएगी, वो देखिए बड़ा ही मजा आएगा।
हाँ, बेसिक मैथ्स और बेसिक मैथ्स और इसका Physics का बेसिक मैथ्स और वेक्टर का राजवंश सर ने खुद ही एक लेक्चर किया हुआ है, तो आपको jee वाला भी मिल जाएगा, छह घंटे का है वो पूरा, आप देख लो।
बेसिक मैथ्स, हाँ हाँ वो देखो, उसके नोट्स बना लो।
और नहीं आप ही से पढ़ना है आगे तो फिर सिंक में रहना जरूरी है।
<laughs> हाँ
हाँ <laughs> तो उसको सरफेस Chemistry कर लो, पॉलीमर्स कर लो, ये सारी चीजें आप पहले से कर लो, बायोमोलिक्यूल्स कर लो, तो ये सारी चीजें आप कर सकते हो। मैथ्स में क्या कर सकते हैं?
सर, बेस मैथ्स में भी basic Mathematics solving wavy curve method पढ़ लो, ठीक है, मॉडुलस इनइक्वालिटी पढ़ लो, मॉड कैसे हटाते हैं, बहुत सारी चीजें जो आपको शुरू शुरू में जो भिड़ते ही मतलब क्लास स्टार्ट होती है इनसे आपको इनकाउंटर होना है, तो आपको जो पहले से पता होगा तो थोड़ा रिलैक्स रहोगे, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
तो ये काम आप कर सकते हो, करना भी चाहिए,
ठीक है। बहुत से बच्चे बैच टाइमिंग्स पूछना स्टार्ट कर चुके हैं अब, तो बैच टाइमिंग्स अपने, हाँ तो ये बैच टाइमिंग ये है वीकली शेड्यूल। तो मंडे से सैटरडे आपकी छः दिन क्लास है और रोज आपकी छः घंटे की क्लास चलेगी, और सबसे पहले सुबह सुबह आपकी क्लास होगी मैथ्स की एवरी डे।
वो हम लोग देख लेंगे सर दोनों।
<laughs> सो टेंटेटिव वीकली शेड्यूल ये है, और मतलब थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा। ओवरऑल आपकी रोज की तीन,
हाँ, क्लास टाइमिंग नहीं इफेक्ट होगी, क्लास टाइमिंग यही रहेगी।
आपकी क्लास 9 से 11, 11:15 से 1:15, 1:45 से 3:45, ये तीन क्लास रोज की होगी। दो दो घंटे की क्लास होगी। कुछ बच्चे अभी ये भी पूछ रहे हैं लाइव होगी रिकॉर्डेड, भाई लाइव होगी, रिकॉर्डेड नहीं होगी, और रिकॉर्डेड मिल जाएगी बाद में अगर चाहोगे। सारी लाइव क्लासेस होगी, आप डाउनलोड करके भी देख सकते हो, नेट बंद करके भी देख सकते हो, मोबाइल बंद करके भी पढ़ सकते हो जैसे पढ़ना चाहो, ठीक है, और लैपटॉप पे भी चला सकते हो। तो ये वीकली शेड्यूल होगा। मंडे से सैटरडे आपकी क्लास होगी और संडेज को आपके टेस्ट होंगे, कुछ संडे को आपके ब्रेक भी होंगे। टेस्ट का प्लानर ये लाइव खत्म होते ही आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और अगर आपसे बिल्कुल भी रहा नहीं जाता, इंतजार नहीं हो रहा, तो pw के मोबाइल ऐप में जाके आप अभी टेस्ट का प्लानर और लेक्चर का प्लानर भी देख सकते हो। तो पूरा प्लानर लगा हुआ है कि कैसे कैसे आपके टेस्ट होंगे, किस किस संडे को कौन कौन सा टेस्ट होगा, और टॉपिक भी डिफाइंड है किस किस टॉपिक का टेस्ट होगा। पूरा डिटेल में अभी से सब डिसाइडेड है कि इस संडे को आपका ये टॉपिक का टेस्ट, इस संडे को ये टॉपिक का टेस्ट, और Lecture Planner भी है। अच्छा, तो आगे चलते हैं हम लोग। तो फेज वन की आपने पूरी कहानी समझ ली है, राइट? नहीं, फेज वन, हाँ राजवंत सर, हाँ सचिन सर बताएं फेज वन के बारे में।
फेज वन यही है सर। सर ये लेक्चर्स हमारे लेक्चर्स, टेस्ट और एंगेजमेंट सेशन, ये वाला जो पार्ट है, जैसे बच्चों की हमेशा डिमांड रहती है और कहीं ना कहीं टीचर्स भी मिस करते हैं कि हम जिन बच्चों को पढ़ा रहे हैं उनको एक बार जाने तो सही, उनसे बात तो करें।
हाँ हाँ,
तो इस बार हम लोग क्या करने वाले हैं, आपके इंगेजमेंट सेशंस होंगे, वो जूम पे भी हो सकते हैं, कैसे होंगे वो आपको समझा दिया जाएगा। ये सारे सेशन जो है स्टार्ट होंगे दूसरे टेस्ट के बाद में, ठीक है। दो टेस्ट आप दे लीजिए आराम से। हाँ दो, हाँ, वापस बोल देता हूँ, टेक टू। ये सारे इंगेजमेंट सेशन आपके स्टार्ट होंगे बेटा दूसरे टेस्ट के बाद में। दूसरा मतलब सेकंड, और जो देगा इंगेजमेंट सेशन का मतलब है कि हम लोग आपसे बात करेंगे, ठीक है। अब वो सौ का ग्रुप भी हो सकता है, दो सौ का भी हो सकता है, टॉपर्स होंगे उसमें, कंसिस्टेंट रहने वाले बच्चे होंगे। कई कई बार होता है कि हम कंसिस्टेंट तो होते हैं सर, लेक्चर देख रहा हूं, डीपीपी सॉल्व कर रहा हूं, बट किसी वजह से मैं नंबर नहीं ला पा रहा हूं, तो उनसे भी हम लोग बात करेंगे। और जो बिलो एवरेज बच्चे होंगे उनसे भी बात किया जाएगा, उनकी भी समस्या सुनी जाएगी कि भैया तुम्हें कहां परेशानी आ रही है वो बताइए।
ये आपके डैशबोर्ड से हम लोग पूरा डेटा निकाल लेंगे, और ना ही लेक्चर से निकालूंगा ना ही डीपीपी से, मैं आपके वॉच आवर से और टेस्ट से निकालूंगा सबसे मेन डेटा, कितने घंटे देखा है आपने, है ना, कितनी देर में अटेम्प्ट किया, पूरा डिटेल देखते हैं।
टेस्ट कितने घंटे अटेम्प्ट किया। कई कई बार होता है कि आंसर की हमारे पास आ गई, हमारा सर एकदम सौ में से सौ आ रहे हैं नंबर, नहीं होगा, बिल्कुल सही,
अगर आपको लग रहा है टेस्ट छू के चले जाओगे तो नहीं होगा, टेस्ट का टाइमिंग भी आता है, क्वेश्चंस के ऊपर भी टाइमिंग लगी होती है, अगर आप दो दो सेकंड क्वेश्चन मार्क किए तो वो भी दिख जाता है। हाँ, तो बाद में रोना नहीं, वो सिलेक्शन इसी क्राइटेरिया पे होगा कि आप या तो टॉप हंड्रेड में हो या आप कंसिस्टेंट हो, आपके नंबर नहीं आ रहे हैं तो भी आपको लेके आएंगे हम लोग, सभी को ध्यान देंगे।
हाँ
ये सर आगे यही गाइडेंस सेशन हो गया।
बिल्कुल सही। इंगेजमेंट सेशन, टेस्ट होंगे, मेंस लेवल, एडवांस लेवल और एआईटीएस। मेंस आपके दो दो चलेंगे, मतलब दो संडे, मतलब दो पहले आपके मेंस टेस्ट होंगे, फिर उन दोनों का सिलेबस कंबाइन करके हम लोग एक एडवांस का टेस्ट लेंगे। एडवांस का टेस्ट मींस सुबह एक तीन घंटे का और शाम को एक तीन घंटे का। एडवांस मतलब पूरे दिन वो आपका पेपर चलेगा। और एआईटीएस, सर एआईटीएस हम लोग ऑफलाइन,
हाँ, ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज आपकी इसमें भी रहेगी और ऑफलाइन भी रहेगी, दोनों तरह से रहेगी। एक एआईटीएस आपका ऑनलाइन का होता है, पंकज सर बता दीजिए, एक्सप्लेन कर दीजिए। हाँ
दो टाइप के ए I T S आपके यहाँ पर होने वाले हैं, एक तो ऑनलाइन वाला जो आप दोगे, है ना, और एक ऑफलाइन भी ए I T S हम लोग लॉन्च करेंगे जिसमें आप घर पर प्रैक्टिस कर सकते हो, है ना। उसमें आपके पास पेपर आएंगे, उसके पास उसमें आपके पास ओ एम आर सीट आएगी जिसमें आप खुद से भी प्रैक्टिस कर सकते हो। भले ही पेपर ऑनलाइन है लेकिन घर में जब आप खुद से सॉल्व करोगे क्वेश्चन तो उसका थोड़ा सा अलग ही मजा आता है। बाकी ऑनलाइन टेस्ट भी रहेंगे, ऑफलाइन टेस्ट भी, दोनों प्रकार की ए I T S आपके सामने हम लोग लाएंगे। और ये लगभग लगभग मेरे ख्याल से सितंबर अक्टूबर के आसपास हम लोग लॉन्च कर रहे होंगे, है ना। तो टेस्ट का बहुत इंपॉर्टेंस है जीवन में, मतलब जब तैयारी कर रहे हो तो उसी से ही एनालिसिस होता है आपका, और अच्छे टाइप के क्वेश्चन उसमें आपको दिख रहे होंगे, है ना। उसमें आपको इस प्रकार के सवाल दिखेंगे कि मल्टी कॉन्सेप्ट हमने उसमें ऐड कर दिए, मतलब जैसे Chemistry की बात जहां तक मैं करूं कि jee में इस टाइप के सवाल आते हैं कि ऑर्गेनिक में फिजिकल पूछ ली, परसेंटेज यील्ड निकलवा रहे हैं, परसेंटेज कॉम्पोजिशन निकलवा रहे हैं, या कुछ टाइट्रेशन वगैरह लगा दिया, तो इस प्रकार के सवाल। Physics में भी ऐसे सवाल होंगे कि जो मल्टी कॉन्सेप्ट वाले होंगे, मैथ्स में भी कुछ सवाल ऐसे होंगे जो मल्टी कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। मतलब आपकी ओवरऑल एबिलिटी डेवलप हो जाएगी, आप दिमाग, आपका दिमाग ना सोचना चालू कर देगा उस डायरेक्शन में। जैसे कई बार हम तैयारी करते हैं तो एक क्वेश्चन एक कॉन्सेप्ट और खत्म कर देते हैं वो। हो सकता है कि उस पर्टिकुलर थ्योरी से रिलेटेड कुछ और सवाल भी बन जाए, है ना। जैसे ऑर्गेनिक में काफी सीक्वेंशियल क्वेश्चन होते हैं, ए से बी बन रहा है, बी से सी बन रहा है, इस टाइप से। तो मतलब बहुत सारे चैप्टर को मिक्स करके अच्छे सवाल आपके लिए बनाए गए हैं, है ना। उसके पेपर्स अभी से ही मतलब बनना चालू भी हो गए हैं, तो उस लेवल की आपकी टेस्ट सीरीज ये होने वाली है। सोचो अक्टूबर में आपका टेस्ट सीरीज लॉन्च होगी, लेकिन पेपर अभी से ही उसके बनना स्टार्ट हो चुके हैं। तो आप ये समझ लो कि पूरी प्लानिंग है हमारी। और जब वो आप टेस्ट दोगे ना, उसके बाद जब आपका रिजल्ट आएगा तो वो आप समझ लेना कि उसमें जितने नंबर आ रहे हैं वही आपके jee में भी आसपास नंबर आ रहे होंगे, ठीक है। हाँ
सर एक ही वाला पॉइंट, नवंबर से जनवरी चार,
हाँ, आपके जून से अक्टूबर तक तीन क्लासें रहेंगी और नवंबर से जनवरी तक चार क्लासें रहेंगी। धीमे धीमे थोड़ा सा पेन हम लोग भी आपको देंगे, आपको तो उठाना ही है क्योंकि लास्ट टाइम रहेगा आपका ये वाला, इसमें आपका भी दिमाग बहुत तेज चलता है और सिलेबस भी हमें कराना है, है ना।
और एनटीए कभी भी बम गिरा सकता है,
और एनटीए कहाँ कभी भी बम गिरा सकता है।
पिछली बार आपने सडन किया था, इस बार प्लान कर।
हाँ, प्लान कर रहे हैं, ठीक।
सही बात है। और ऑफलाइन टेस्ट सीरीज कब से स्टार्ट होगी सर? अक्टूबर से आपकी ऑफलाइन टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो जाएगी, तब तक आप बैच में कर सकते हो। इसके साथ डी टू का भी एक प्रोग्राम है जो कि बहुत जल्द मैं आके यूट्यूब पे आपको बताने वाला हूं। तो वो सारे बच्चे जो हमारे बैचेस से पढ़ते हैं और ऑफलाइन आके सिर्फ टेस्ट देना चाहते हैं, सारे बच्चे जो किसी भी ऑनलाइन बैच से पढ़ते हैं, प्रयास, यकीन, लक्ष्य, अर्जुना, किसी भी बैच से पढ़ते हैं और ऑफलाइन में आके टेस्ट देना चाहते हैं, डाउट पूछना चाहते हैं, तो उनके लिए डी स्क्वायर प्लान हम लोग लेके आए थे, वही इस ईयर भी लेके आ रहे हैं। बहुत जल्द मेरा डिस्कशन चल रहा है लगातार इस पे। आगे बढ़ते हैं, वीकली शेड्यूल आपने देख लिया। अब आता है 50 टू 99 परसेंटाइल ले जाने का फेज टू, जो कि आएगा फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद। तो फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद दो प्रॉब्लम होती है, एक जिनके फर्स्ट अटेम्प्ट में नंबर नहीं अच्छे आए, सेकंड अटेम्प्ट में अपने मार्क्स को इंप्रूव करना है और लास्ट मौका होता है। एक जिनके मार्क्स अच्छे आए हैं वो भी इंप्रूव भी करना चाहते हैं और साथ साथ एडवांस की तैयारी भी। तो राजवंत सर,
तो आ, जो हमारा जैसी फर्स्ट अटेम्प्ट हो जाता है तो अब यहाँ पर ना कैटेगराइजेशन हो जाती है स्टूडेंट्स की। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनका बहुत अच्छा स्कोर आ जाता है तो वो लोग सोचते हैं कि यार सर अब हमें यहीं से एडवांस की तैयारी स्टार्ट चाहिए, और कुछ होते हैं कि जिनको थोड़ा सा इंप्रूवमेंट चाहिए होता है। तो हम लोगों ने इस चीज़ का सोल्यूशन ये निकाला बेटा कि जो हमारा फर्स्ट अटेम्प्ट जैसे ही खत्म होगा, हमारे डेली टू लेक्चर्स लाइव रहेंगे और हम लोगों ने ये कोशिश करेंगे कि आ, देखो हमारा कंटेंट तो सेग्रीगेटेड है कि हम लोग एडवांस आपका स्टार्टिंग से पढ़ा रहे हैं जिससे आपका बेस बन रहा है। यहाँ पर आके अब आपको थोड़ा सा कंसिस्टेंट वे में समझना पड़ेगा कि आपकी भी क्या रिक्वायरमेंट है। कई बार क्या होता है कि आप एडवांस के चक्कर में आप jee मेंस को भूल जाते हैं और फिर आपका एनआईटी भी हाथ में नहीं आता है। तो फर्स्ट अटेम्प्ट जाने के बाद आपको थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्ट करना पड़ेगा। हमारे जो ये लेक्चर्स होंगे उसमें jee मेंस के सेपरेट और एडवांस के सेपरेट लेक्चर्स होंगे। नंबर ऑफ लेक्चर्स हम लोग आगे इसका पूरा प्लान बताएंगे, क्योंकि अभी हम बताएंगे फिर आप भी भूल जाओगे, ठीक है। तो हमारा पूरा यहाँ पर जो, आ, first attempt to second attempt की बात करें तो यहाँ पर हमारा जिन बच्चों का अच्छा परसेंटाइल आ गया उनको हम लोग एडवांस की तैयारी के लिए भी देंगे, और जिनका jee मेंस का फोकस है उनको वो भी कर, उनके लिए भी लेक्चर्स रहेंगे jee मेंस के लिए। अब ऐसा नहीं है कि इन बच्चों को ये डाउट हो कि सर मेरे को एडवांस की भी तैयारी अभी से करनी है, तो लेक्चर्स सभी के लिए प्रोवाइडेड है। दो लेक्चर्स आपके लाइव रहेंगे, फाइव डेज क्लासेस रहेंगी। अच्छा, रिवीजन थ्रू क्वेश्चन शीट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन शीट्स में सर आ, बेटा हमारे पास पंद्रह से बीस मेंस लेवल के क्वेश्चन होंगे and ten to fifteen advance level के क्वेश्चन होंगे। अब जिनका मेंस में काफी कम स्कोर रह गया है, मेरी पर्सनल हिदायत रहेगी पहले आपकी प्रायोरिटी यह है कि आप इन टाइप के क्वेश्चंस को जल-, जरूर करें। अगर आपका स्कोर ऐसा है कि नहीं सर मेरा मैं नेक्स्ट अटेम्प्ट में एडवांस निकाल सकता हूं, बिल्कुल मार्जिन पर है मेरा और मेरे को एडवांस में अच्छी रैंक चाहिए, तो हम लोग वो भी चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं और इसमें अच्छे से अच्छे क्वेश्चंस का हम लोग डिस्कशन करेंगे। अब देखो यहां पर एक चीज जो बच्चों को प्रॉब्लम आती है, बच्चा क्या करता है ना, थ्योरी पहले ढंग से पढ़ी नहीं, अब कहता है यहां पर सर आप थ्योरी पढ़ा दो, तो वो फिजिबल नहीं है। अगर आप हम लोग थ्योरी फ्रंट पर ही रह जाएंगे तो हम लोग आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो आपको यहां पर यह रखना है कि फर्स्ट अटेम्प्ट से पहले आपकी सारी थ्योरी कंप्लीट हो, आपके एंड से भी, हमारे एंड से कंप्लीट हो जाएगी, आपके एंड से भी। यहां पर जो भी हमारे लाइव लेक्चर्स होंगे उसमें हमारे पीवाईक्यूज डिस्कशन, जो इंपॉर्टेंट पीवाईक्यू डिस्कशन है, भले वो jee मेंस के हो भले वो जेई एडवांस के हो, हम लोग यहां से आपका डिस्कशन से ही हम लोग आपकी प्रैक्टिस बढ़ाएंगे। एट मेंस लेवल के टेस्ट होंगे, तीन एडवांस लेवल के टेस्ट होंगे। जिनका jee मेंस में आ, स्कोर कम होगा, मैं आपको बोलूंगा ये आपको छोड़ने ही नहीं है, और जिनका स्कोर अच्छा है आपको दोनों ही सीरियसली देने हैं। भाई देखो गुंजाइश तो हमेशा इंप्रूवमेंट की रहती ही है। आप अगर फर्स्ट अटेम्प्ट में 99 परसेंटाइल पर आ गए हैं, आपको लग रहा है कि नहीं सर अब तो मैं एडवांस के लिए तैयार करना चाहता हूं, आप कर सकते हैं, 97 परसेंटाइल ऊपर सभी लोग तैयार कर सकते हैं। लेकिन क्या पता अगर मान लो कि आपका jee मेंस का जो अटेम्प्ट है, सेकंड अटेम्प्ट, उसमें अगर आपकी परसेंटाइल और इंप्रूव कर गई तो आपका मोटिवेशन लेवल भी अलग लेवल का हो जाएगा। तो आपको ये दोनों ही थोड़े से सीरियसली देने हैं। और एआईटीएस हम लोग जो आपने सर ने अभी आपको बताए हैं वो अकॉर्डिंग टू द प्लानर हमारे पास रहेंगे, ठीक है। इसके बाद का जो हमारा प्लान है दैट इज थर्ड फेज, जो आपका प्योरली एडवांस का होगा। और इसमें टू बी वेरी ट्रू कई कई सारे बच्चे नहीं आते, ठीक है, क्योंकि यहां पर आते आते तक छटाई हो चुकी होती है, ठीक है।
यहाँ पर जो हमारा एडवांस वाला प्लान है, इसमें फाइव डेज क्लासेस चलेंगी, डेली टू लेक्चर्स। अब एंड टू एंड प्लानिंग हम आपको पहले ही बता रहे हैं, ये नहीं कि इधर उधर इधर क्लास में तंग कर रहे हो सर उसमें क्या होगा उसमें क्या होगा, हम आपको पहले बता रहे हैं यहाँ पे प्योर एडवांस आपका चलेगा। थ्योरी सर देखो जनरली हमारी jee mains में जो चीजें हैं वही एडवांस में आती हैं, क्लबिंग हो रही होती है, तो हम लोग मेजॉरिटी क्वेश्चंस के थ्रू ही, अगर कहीं पे रिक्वायरमेंट पड़ी तो हम थ्योरी को बताएंगे, ऐसा नहीं है जहां रिक्वायरमेंट होगी वहां पर हम थ्योरी को बताएंगे, लेकिन मेजॉरिटी लर्निंग हमें क्वेश्चन के थ्रू करनी है, अपनी क्रिटिकल थिंकिंग बनानी है कि कैसे दो तीन कंसेप्ट्स को मिक्स करके हम क्वेश्चन कर पाए। तो हमारी फाइव डेज क्लासेस हैं, रैंकर शीट्स, अच्छा हाँ ये वाले पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्या होता है कि बच्चों के पास आपने पीवाईक्यूज फर्स्ट अटेम्प्ट से पहले भी करे, पीवाईक्यूज फर्स्ट अटेम्प्ट और सेकंड अटेम्प्ट के बीच में भी करे एडवांस के, अब क्या बचा, तो अब आपके पास रहेंगी रैंकर शीट्स, ठीक है, जिसमें प्योरली एडवांस लेवल के आपके क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है, और जो हम लोग भी क्वेश्चन करा रहे हैं वो सेलेक्टेड पीवाईक्यूज होंगे प्लस सेपरेट अलग क्वेश्चन होंगे, क्योंकि पीवाईक्यूज जनरली हो चुके होते हैं, अब नए क्वेश्चंस हम लोग यहां पर बताएंगे आपको, और रैंकर शीट्स आपको प्रोवाइड करी जाएंगी, और टेन एडवांस लेवल टेस्ट। अब ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, दस पेपर है तो मतलब बीस पेपर हो गए आपके, क्योंकि सुबह शाम सुबह शाम रहेंगे, ठीक है। तो ये हमारी पूरी एंड टू एंड प्लानिंग है बेटा। अब आप देख सकते हैं आठ महीने हमारे पहले थे जो आपकी लर्निंग फेज के हैं, अप्रॉक्सीमेटली आठ महीने, फिर बीच में दो महीने हैं हमारे पास, दस हो गए और बारह, पूरे एक साल का पूरा हम आपको करिकुलम दे रहे हैं, ठीक है। बस प्रॉब्लम यहाँ पर आपके एंड से आती है कि आप मिसमैनेजमेंट करना स्टार्ट कर देंगे, वो मत करिएगा, जो चीज़ बताई जा रही है वो आप अच्छे से फॉलो करिएगा। आपको 1.0 एंड 2.0 मिल रहा है, आपके पास एक अच्छा फैकल्टी का सेट है दोनों साइड, ठीक है। एक बार आप सिलेक्ट कर लीजिए अपनी फैकल्टी, फिर डिविएट मत होइए, ठीक है। किसी फैकल्टी पर आपको डाउट ही नहीं करना, बट एक बार आप आपको देखना है, कंपेयर करना है, एक दो चैप्टर्स अगर आपको कंपेयर करना है आप कंपेयर करिए, जहां से आपका अच्छा सिंक बने, एक बार सेट हो जाना बेटा। और जब टीचर को भी पता होता है ना कि बच्चे का पूरा विश्वास है, तो टीचर का भी ना खिल के रूप निकल के आता है, ठीक है। तो वो हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप वन या टू बिल्कुल आराम से देखिए, जो आपको सेट लगता है आप आराम से सेट हो जाइए, फिर उसके बाद टीचर के साथ सिंक होकर पढ़ाई करते रहिए। टीचर का भी यार अगर आपके लिए देखा जाए तो दो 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 छः घंटे का अगर लेक्चर प्लान हम बना के दे रहे हैं, आपको शायद स्ट्रगल लग रहा होगा, लेकिन हमारा दो घंटे का लेक्चर प्रिपेयर करना हमारे लिए भी तीन चार घंटा होता है, तो पाँच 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 घंटे हम भी लगा के आ रहे होंगे, ठीक है। तो जितना स्ट्रगल आपके लिए है उतना स्ट्रगल हमारे लिए भी कि इतने सारे कंटेंट को कैसे कंसाइज वे में बताना है, कितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को निकालना है, कुछ चीजें हमें छोटी छोटी सी चीजों को कैसे क्लब करके एक चीज में बताना है, तो हमारी भी मेहनत रहेगी। तो आपको भी उस चीज़ की रिस्पेक्ट करनी है, और आपको जितनी भी प्रॉब्लम्स आएंगी pw हमेशा खड़ा है, हम उस चीज़ की रिस्पेक्ट करेंगे। मेंटरिंग प्रोग्राम है, हम आपके साथ कनेक्टेड रहेंगे, कहीं पर भी आपको ये नहीं लगने लगेगा कि सर आप लोग यहाँ पर खड़े नहीं है, ठीक है। इसका पूरा वादा है, पूरी टीम हमारे साथ है, ठीक है, कि एंड तक आपको हम लोग यहाँ पर दिखाई देंगे, ठीक है। तो दिस वाज द प्लान.
बहुत बढ़िया।
एकदम सही बात कही है सर ने कि जब आपकी दो घंटे की क्लास जो आपको यहाँ दिखती है, जिसमें आपको बहुत मज़ा आता है, सब समझ में आता है, आपको लगता है मेंस के क्वेश्चन हो गए, एडवांस क्वेश्चन हो गए, उसके बाद आपके क्वेश्चन बढ़ने लगते हैं, तो आपको लगता है अरे यार मज़ा आ गया, और सर के ये बाएं हाथ का खेल था। तो एक्चुअली वो बाएं हाथ का खेल नहीं होता, मेहनत लगती है उसके ऊपर। और एक दो घंटे की क्लास चाहे prayas की हो, चाहे डेढ़ घंटे की क्लास लक्ष्य की हो, उसके लिए तीन चार घंटे की अच्छी मेहनत चाहिए होती है। और मैं ये मानता हूँ जो भी टीचर्स ये मेहनत करना छोड़ देते हैं, धीमे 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 उनका कंटेंट खराब होता है। तो सबसे अच्छा टीचर वही होता है जो हमेशा एक स्टूडेंट बना रहता है, हमेशा एक एस्पिरेंट बना रहता है और पढ़ता रहता है। तो ये बहुत सही बात राजन सर ने कही कि वो खुद भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे और सभी टीचर्स बहुत मेहनत करेंगे। आगे बढ़ते हैं तो टेस्ट आपको बता दिया, तो आपका फर्स्ट टेस्ट होगा आफ्टर 21 डेज ऑफ क्लास। पहले 21 दिन कुछ पढ़ाई कर लो, रिदम में आ जाओ, फिर पहला टेस्ट होगा आपका, तीन घंटे का टेस्ट होगा 90 क्वेश्चंस का। फिर आपका सेकंड टेस्ट होगा फिर से तीन घंटे का 90 क्वेश्चन का, और आपका जो थर्ड टेस्ट होगा वो जेई एडवांस का होगा। तो दो मेंस के टेस्ट होंगे और एक एडवांस का, दो मेंस के एक एडवांस का, और बीच में उसके ब्रेक्स भी होंगे। तो टेस्ट का कंप्लीट प्लानर आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, और अगर आपको अभी देखना है तुरंत तो pw के ऐप में जाके आप टेस्ट का प्लानर देख सकते हो। All India test series start हो रही है आपकी अक्टूबर से, ऑफलाइन फॉर्मेट में आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, इसको सेपरेटली हम लोग बताएंगे। टेस्ट के सिलेबस की बात करें तो यहाँ पे भी रिवीजन को ध्यान में रखा गया है। सत्तर परसेंट आपको न्यू सिलेबस, मतलब जो करंट सिलेबस उस टाइम बैच में पढ़ा आपने उन पर्टिकुलर सात दिन दस दिन के अंदर वो आएगा, और तीस परसेंट, थर्टी परसेंट सिलेबस जो आपने पहले पढ़ रखा है पिछले एक दो महीने में या जो भी पुराने टॉपिक्स हैं वहां से आएगा। तो थर्टी परसेंट क्वेश्चंस आपके पुराने, सेवेंटी परसेंट क्वेश्चंस करंट आपके टॉपिक से आएंगे। सभी कुछ एक्सप्लेन हो चुका है। ये आपका डाउट इंजन है, जब लाइव क्लास में आपको डाउट आएगा तो वो भी आंसर करेंगे, और उसके बाद आपको रिकॉर्डेड डाउट आएंगे तो वो भी आंसर करेंगे। बहुत से टीचर्स आपके क्लासरूम में जो आपको टीचर्स पढ़ा रहे हैं वो खुद भी कहीं काफी देर तक डाउट इंजन के ऊपर बैठे होते हैं, अपने वॉइस मैसेज के थ्रू आपको आंसर देते हैं, टेक्स्ट के थ्रू आंसर देते हैं, लिख के भी आंसर देते हैं, फोटो खींच के भी देते हैं, और बहुत सारे डाउट के टीचर्स भी हैं जो आपको उनके बाद भी लगातार आंसर देंगे। तो इस तरह से डाउट इंजन से आपके डाउट हम लोग सारे क्लियर करेंगे, कैटर करेंगे। Know your faculties already you have known, फिर भी मैं जल्दी से समराइज कर देता हूं। तो Physics में राजवंत सर आपकी क्लास लेंगे। जो लोग राजवंत सर को नहीं जानते मैं बता दूं, so Rajwant sir has nine years of teaching experience. वो खुद iit आईएसएम धनबाद से पास आउट हैं, एक्स मेट्रोलॉजिस्ट हैं, secured seven rank all India rank in TIFR, UGC NET rank उनकी sixty, one sixty two all India थी और गेट फोर्टी टू रैंक थी। और राजवंत सर का अगर आपको डेमो लेक्चर देखना है तो आप prayas 2.0 batch में जाके देख सकते हैं, या यूट्यूब पे आप टाइप कर सकते हैं राजवंत सर Physics Wallah, आपको बहुत से लेक्चर्स उनके Physics के मिल जाएंगे, आप उनके डेमो लेक्चर देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, फिजिकल Chemistry लेंगे, बहुत ही respected Faizal Razzaq sir. Faizal Razzaq sir के बारे में बताऊं तो टीचिंग एक्सपीरियंस उनका 20 प्लस ईयर्स है, खुद बीटेक है iit रुड़की से, ऑल इंडिया रैंक 19, 21, 33, 36, 49, 86 ऐसी रैंक्स को वो खुद मेंटोर कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, ऑर्गेनिक Chemistry आपकी इस बैच में लेंगे पंकज सिजेरिया सर। अगर आप लोग पंकज सर को नहीं जानते हो, कोई बच्चा नया जुड़ा है तो मैं बता दूं, 14 प्लस इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है, बीटेक एचबीटीआई कानपुर से हैं, taught at many renowned institutions, mentored all India rank 3, 6, 29 in JEE Advanced, 32 and 42 in NEET also. Have produced more than one, uh, 10,000 plus selections, pursuing or completed MBBS from top college of India. तो चाहे MBBS की बात हो चाहे IITs की बात हो, दोनों तरफ सर ने काफ़ी बच्चों को मेंटर किया है और कॉलेज तक पहुंचाया है, प्रीमियम कॉलेज तक। फिर आपकी इनऑर्गेनिक Chemistry लेंगे आपके रिस्पेक्टेड राहुल डूडी सर। जो लोग राहुल डूडी सर को नहीं जानते मैं आपको इंट्रोड्यूस कर देता हूं। 9 plus years of teaching experience है with top institutes of India, खुद बीटेक है फ्रॉम एनआईटी जौनपुर और थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स को इन्होंने मेंटर कर रखा है iit JEE मेंस एडवांस और नीट के लिए भी। इसके बाद बात करें तो मैथ्स की क्लासेस आपके लेने वाले हैं Sachin Jhakar sir. 9 plus years of teaching experience है, बीटेक है एनआईटी कुरुक्षेत्र से, work as academic head and mentored many students to get into their dream IITs and NITs. तो ये आपकी Dream TEAM कंप्लीट हुई। लाइव क्लासरूम के एक्सपीरियंस आपके बहुत ही बेहतरीन होंगे क्योंकि लाइव क्लासरूम के अंदर आपके पोल्स हम लोग कराते हैं, तो इस तरह से कुछ पोल्स होंगे। तो यहाँ पे अगर स्क्रीन पे कोई क्वेश्चन लिखा है और मैं पोल को स्टार्ट कर दूँ तो आप वोटिंग कर सकते हैं और उसके बाद फिर अभी यहाँ पे नहीं दिख रहा है, ये बैच के अंदर दिखेगा। तो इसका हम लोगों ने सेपरेट वीडियो किया है, आपको फिर से ये वीडियो करके दिखा देंगे। आप यूट्यूब पे टाइप भी कर सकते हो, पोल फीचर इन Physics Wallah आपको दिख जाएगा। तो होता क्या है कि बैच के अंदर आपकी क्लास स्टार्ट होगी और क्लास के अंदर एक क्वेश्चन आएगा, आपकी स्क्रीन पे एक पोल आ जाएगा कि ए बी सी डी क्या सेलेक्ट करना है, आप सेलेक्ट कर सकते हो। और जैसे ही टाइम खत्म होगा टीचर टाइम सेट कर देगा। कभी उसको लगता है इस क्वेश्चन को 30 सेकंड में करना है, कभी उसको लगता है इसको 1 मिनट में करना है, वो टाइम सेट करेगा। आप क्वेश्चन खत्म करोगे, मार्क करोगे, फिर आपको सामने आंसर दिखेगा, कौन बनेगा करोड़पति टाइप्स। ठीक है, तो इस तरह से पोल्स होगा, टू वे इंटरेक्शन होगा, आप अपनी डाउट्स लिखोगे, टीचर तक आपके पॉपुलर डाउट्स पहुंच जाएंगे, स्क्रीन के ऊपर आपके सारे डाउट्स टीचर को दिखाई पड़ेंगे। इस तरह से कुछ popular doubt, recent doubt, common doubt क्या है सबके, है ना, सबसे पॉपुलर डाउट क्या है, रिसेंट डाउट क्या है, रिसेंट जो अभी अभी पूछा गया है डाउट कौन सा है, पॉपुलर जो सबसे ज़्यादा बच्चों ने पूछे हैं वो कौन सा डाउट है। और थोड़ा सा हमारा इंटरनल सिस्टम भी देखता है कि ये टीचर ही खुद देखता है कि पॉपुलर मतलब वो ऐसा देखता है कि इंपॉर्टेंट डाउट कौन सा है, कि कौन सा डाउट लेना है ना। तो कई आप लोग कई फालतू डाउट भी पूछते हो तो वो नहीं लेते हैं। फालतू डाउट का मैं एग्जाम्पल दे देता हूँ, किसी का फ़ोन नंबर मांगना, इधर उधर की बातें करना, है ना, तो इस तरह की फालतू बात के आंसर नहीं करते हैं। टू वे इंटरेक्शन के अंदर वीडियो कॉल्स भी होंगी बच्चों के साथ, पर ये फीचर भी सेकंड टेस्ट के बाद ही ऑन होगा, जब हम लोग देख लेंगे कौन बच्चा रेगुलर है, कौन बच्चा कंसिस्टेंट है, उन्हीं के साथ सिर्फ वीडियो कॉलिंग का फीचर होगा। 3D Objects हैं, बैच के अंदर 3D मॉडल से आपको समझाएंगे। 3D लाइब्रेरी लगातार बन रही है, कुछ टीचर्स क्लास में स्टार्ट कर चुके हैं, कुछ टीचर्स और स्टार्ट करेंगे। तो जहां जरूरत होगी, जब जरूरत होगी, तब आपको 3D मॉडल और सिमुलेशंस के थ्रू भी हेल्प करेंगे। आगे बढ़ते हैं, तो ये मैं आपको बता चुका हूं, एक ऑफरिंग है कि जो भी बच्चे prayas 1.0 सब्सक्राइब कर चुके हैं, खरीद चुके हैं, उनको prayas 2.0 का access within next 2 days मिल जाएगा, विद इन 48 आवर्स। और जो बच्चे prayas 2.0 अब सब्सक्राइब करेंगे अगले 7 दिन के अंदर, उनको prayas 1.0 का सब्सक्रिप्शन भी मिल जाएगा। ठीक है, अच्छा आगे बढ़ते हैं।
ऑफरिंग में Student Parent Dashboard मैं आपको बता चुका क्या होगा उसके अंदर। Test Analysis आप लोग को ओरिएंटेशन सेशन में पूरा कंप्लीट दिखाएंगे। Short Notes मैंने आपको दिखा दिए, मैंने आपको Formula Sheets दिखा दी, मैंने आपको Mind Maps दिखा दिए। Cumulative DPP मैंने आपको शुरुआत में बताया कि डीपीपी में 10 क्वेश्चन आपके करंट टॉपिक से, 3 से 4 क्वेश्चन आपके प्रीवियस टॉपिक से आएंगे, ताकि आप लगातार रिवीजन करते रहो। इसके सिवा बहुत से बच्चे लगातार मॉड्यूल का पूछ रहे थे, तो ये बेटा जेई का मॉड्यूल है आपका, प्रयास का मॉड्यूल है, Dropper JEE का मॉड्यूल है, 2023 का एडिशन है, नया मॉड्यूल बनाया गया है और बहुत ही बेहतरीन कंटेंट इस बार बनाया गया है Dropper JEE का, और आपको भी ये बहुत पसंद आएगा। और बड़ा बढ़िया एडवांस लेवल का एकदम तगड़ा कंटेंट बनाया है। इसमें डिटेल थ्योरी है, कॉन्सेप्ट हैं, एप्लीकेशन क्वेश्चंस हैं, Short Notes हैं, सॉल्व मिसलेनियस एग्जाम्पल है, topic wise learning plus and multi concept MCQ है। ओरिएंटेशन सेशन में हम लोग इसको ले आएंगे, एक पीडीएफ ले आएंगे, आपको एक पीडीएफ दिखा देंगे, या मॉड्यूल का एक पीडीएफ इसी के नीचे अटैच कर देते हैं तो बच्चों को दिख जाएगा। सभी टीचर्स ने काफ़ी मेहनत से मॉड्यूल में लगे थे, सचिन सर आप खुद ही लगे थे, और तो एक पीडीएफ मॉड्यूल का अटैच कर देंगे और एक सेपरेट वीडियो कर लेंगे मॉड्यूल के ऊपर, आपको मॉड्यूल इन डिटेल दिखा देंगे। बहुत बढ़िया मॉड्यूल बना है। तो ये मॉड्यूल है, इसकी प्राइस है तीन हज़ार छब्बीस रुपये, तो तीन हज़ार मान लो, पता नहीं ऐसा छब्बीस छब्बीस क्यों लगा देते हैं, तीन हज़ार रख लेते हैं। तो JEE पास्ट टेन ईयर्स क्वेश्चंस होंगे इसके अंदर, एलैबोरेटेड सोल्यूशन होंगे, मैच द कॉलम के क्वेश्चंस होंगे, करेक्ट इनकरेक्ट पेयर एमसीक्यूज होंगे, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन होंगे, statement based assertion reason MCQ होंगे, मल्टी कॉन्सेप्ट सेक्शन जिसमें आप देखते हो जेई एडवांस के अंदर बहुत सारे कॉन्सेप्ट मिला के क्वेश्चन बनाया जाता है, तो उस तरह के क्वेश्चंस भी होंगे फॉर कंप्लीट प्रैक्टिस। तो आप अगर, अगर जो बच्चे पूछ रहे हैं कि मैं कौन सी बुक खरीदूं, तो उनको मैं रिकमेंड करूंगा कि आप मॉड्यूल ले सकते हो और मॉड्यूल से पढ़ाई करो, तो आपके पास सफिशिएंट मैटर है, मटेरियल है, क्लास के लेक्चर है, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम है, हर चैप्टर खत्म होने के बाद उस चैप्टर की प्रैक्टिस शीट है, फिर आपके पास टेस्ट है, टेस्ट के अंदर बहुत से क्वेश्चंस होते हैं प्रैक्टिस करने के लिए। उसके बाद यदि तुम पे समय बचे और यदि तुमको है कि नहीं मुझे एक मॉड्यूल सॉल्व करना है, एक्स्ट्रा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, तो ये मॉड्यूल है। क्या इसके बिना सिलेक्शन हो जाएगा? बिल्कुल, इसके बिना भी सिलेक्शन हो जाएगा। Cl-, batch के अंदर जितना पढ़ाते हैं मच मोर देन सफिशिएंट होता है। तो बैच की क्लास अटेंड करनी है, क्लास के सारे क्वेश्चंस करने हैं, उसको एक बार फिर से प्रैक्टिस करना है, डीपीपी करनी है अच्छे से, और टेस्ट रेगुलर देना है, और प्रैक्टिस शीट सॉल्व करना है। उसके बाद भी अगर तुम पे समय बच रहा है तो इधर उधर की चार बुक्स बिल्कुल नहीं लगानी है, क्योंकि आप पूछोगे ये बुक लगाएं वो बुक लगाएं तो हम लोग बोलेंगे इसका ये चैप्टर ठीक है वो चैप्टर वीक है, इसीलिए हमारा खुद का मॉड्यूल है, आप इसको लगा सकते हो। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद सारथी है, तो सारथी के प्रोग्राम के बारे में मैं पहले भी आपको बता चुका हूं। तो जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा पर्सनल मेंटरशिप की जरूरत होती है, पर्सनल गाइडेंस की जरूरत होती है, जिनको जब डाउट आए तो वो चाहते हैं कि वो एक बटन दबाएं, लाइव वीडियो कॉल पे टीचर से क्वेश्चन पूछ सकें, जिनको लगता है कि मेरे कुछ एक्स्ट्रा सेशन ले लिए जाएं, मुझे कुछ टॉपिक पर्सनली एक टीचर होम ट्यूशन की तरह पढ़ा दे, उनके लिए हम लोग ने ये प्रोग्राम डिजाइन किया था सारथी। बच्चे इनको बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हैं सारथी प्रोग्राम को। और your coach is just a click away, तो यहाँ सारथी के अंदर आपको एक कोच मिलता है। मैं बता दूं कोच एक टीचर ही होता है, कोई स्टूडेंट नहीं है यहाँ पे, कोई मेंटोर ऐसा नहीं है जो कॉलेज का बच्चा है, ये वो वाला प्रोग्राम नहीं है। Saarthi is a paid program of pw, जहां एक टीचर ही बैठा होता है। जब आप एक बटन दबाते हो ऐप के अंदर आके, तो अब हर डाउट सॉल्व होगा कहीं भी कभी भी। तो कहीं भी कभी भी क्यों लिखा कि आप किसी भी टाइम आ जाओ, डेफिनेटली उसके आवर्स हैं, ऐसा कहीं भी कभी भी ऐसे नहीं है। तो सिक्सटीन आवर्स देखो एवरी डे लिखा है, तो सोलह घंटे का विंडो रहता है, which is much more than sufficient.
No more waiting, connect to coaches instantly. तो कई बार आपको डाउट आता है और आपको उसके लिए वेट करना पड़ता है कि कब सॉल्व होगा, कब सॉल्व होगा, तो इंस्टेंटली सॉल्व हो सकता है वीडियो कॉल पे टीचर के साथ जाके। जिसको जिसको बहुत ज़्यादा हैंड होल्डिंग की जरूरत है उसके लिए सारथी ऑफकोर्स उसके लिए एक अलग से खर्चा है, चार हज़ार आठ सौ रुपये पूरे साल का है, बहुत सस्ता प्लान है अगर आप देखो हैंड होल्डिंग के हिसाब से। तो वो आपका टाइम मैनेजमेंट कराएगा, एग्जाम क्रैकिंग स्ट्रेटजी आपको बताएगा। आप जाके बता रहे हो कि Physics में ये पर्टिकुलर चैप्टर मेरा वीक है, मैं क्या करूं, तो आपका एक एक्स्ट्रा सेशन भी ले लेगा, आपको पढ़ा भी देगा कि भाई ऐसे ऐसे कर लो, है ना। तीन चार बच्चों को मिलाया और एक्स्ट्रा सेशन ले लिया, या आपको स्ट्रेटजी बता देगा। आपका Student Parent Dashboard जो है, जो आपके डैशबोर्ड है, उसका एक्सेस आपके सारथी के कोच के पास भी होगा। तो आपका सारथी कोच लगातार देखता रहेगा आप कितनी क्लासेस अटेंड कर रहे हो, आपका कौन सा टॉपिक वीक है, टेस्ट में किस तरह के क्वेश्चंस आप हर बार गलत करते हो किस टॉपिक के, तो आपको बताएगा यार देखो तुम्हारा ऐसे ये प्रॉब्लम है, तुम लेक्चर नहीं देखते हो, तीस में से अठारह लेक्चर देखें, तुम्हारे बारह लेक्चर नहीं देखें, तुम बोलोगे सर नहीं देख पा रहे हैं, टाइम ही नहीं हो पा रहा है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, मैं मेरे को लेक्चर देखने में बहुत टाइम लग जाता है, रिकॉर्डेड देखता हूँ। बहुत से बच्चे रिकॉर्डेड अटेंड करेंगे, लाइव बहुत कम बच्चे अटेंड करते हैं Dropper के अंदर। तो जब इस तरह की दिक्कत होगी, हम लोग की लाइव क्लास है ना prayas में, तो इस बार हाँ, तो जब भी इस तरह की आपको दिक्कत होगी तो कोच आपको बताएगा कि अब यहाँ से कैसे कवर करूँ। अच्छा तुम्हारा दस लेक्चर का बैकलॉग हो गया है Physics के अंदर, अच्छा Chemistry के अंदर भी पांच लेक्चर का बैकलॉग है, तो मैं तुम्हारा ये टाइम टेबल बना देता हूँ, इस टाइम टेबल को तो आप फॉलो करना। तो जिस तरह से आपका घर में एक आपका एक होम ट्यूटर होता है या आपके भैया दीदी होते हैं, कंटिन्यूसली आपको गाइड करते हैं, उस तरह का ये प्रोग्राम है। Quiz and test paper discussion होगा। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज है, पेरेंट टीचर्स मीटिंग होगी। तो सारथी के अंदर पेरेंट टीचर मीटिंग करते हैं, जहाँ पे जो सारथी टीचर होते हैं, जो कोच होते हैं, वो आपके पेरेंट्स से आपकी कंप्लेन और आपकी सारी प्रॉब्लम्स आपकी बताते हैं, कंप्लेन या साथ मिलकर काम करते हैं। बैकलॉग एंड टॉपिक रिवीजन मैंने बता दिया, बैकलॉग हो गया तो बताएगा कैसे बैकलॉग को कवर करना है, टॉपिक को रिवाइज करना है आपको बता देगा, टॉपिक को रिवाइज करा देगा, आपके सेशन लगा देगा। आपने बोला मंडे को जाके कि सर मेरा ये पर्टिकुलर टॉपिक बैच के अंदर बहुत ज़्यादा हो गया, अब नवंबर आ गया है, मेरे दो तीन चैप्टर निकल गए हैं, अब उनके मैं लंबे में वीडियो नहीं देख सकता, तो उसका पहला सोल्यूशन है इसको खरीदे बिना आप समरी वीडियो देख लेना। पर उसके बाद भी दिक्कत होती है तो आप इसको परचेज कर सकते हो, तो वो आपको वहाँ पे टॉपिक रिवाइज भी करा देगा। और अनलिमिटेड डाउट रेजोल्यूशन है, जब भी आपको डाउट आए आप उससे डाउट पूछ सकते हो दिन के सोलह घंटे। तो ये सारथी प्रोग्राम है चार हज़ार आठ सौ का। इसको बैच के साथ लेना जरूरी है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। सो दैट्स ऑल. मॉड्यूल के लिए भी बिल्कुल नहीं कहता मैं, जरूरी है। अगर आपको लगता है कि एक्स्ट्रा मटेरियल चाहिए तो आपके लिए। So that's all for today. अगर सारे टीचर्स एक बार आके बच्चों को बाय बोल दें। So thank you so much. हाँ
Hello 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 sir, बहुत सारे लोग अभी भी जुड़े हैं बेचारे। ठीक है सर, एक फ़ोटो खिंचवा लेते हैं, मतलब मैं ऐसा सोच रहा था कि एक मूवमेंट, हाँ बिल्कुल, मतलब एक साल बाद में अभी आपने बैच लॉन्च किया है, हाँ।
हाँ अच्छी बनेगी। हाँ
एक साल बाद में हम चाह रहे हैं कि ये जो गैप है ना थोड़ा थोड़ा ये भर जाए, बीच में आप लोग आ जाएं, ठीक है।
हाँ सही बात है।
तो बस अभी तो हम लोग खिंचवा रहे हैं, आगे देखो नहीं
बस हो गया।
फैजल सर आओ।
फैजल सर रह गए थोड़े से अंदर, अरे ड्यूटी सर बाहर चले गए।
कोई तो कटेगा, रुको मैं आगे जाता हूँ थोड़ा।
अरे नहीं नहीं सर, आ तो रहे हो और आपसे।
आप फोटो खींचने भी लगे।
सही है। अब बस आप लोगों को इस फोटो के अंदर आना है। आज से एक साल बाद में एक और वीडियो होगी जिसमें जेई एडवांस के सिलेक्शंस दिखाए जाएंगे। आई होप एंड बिलीव आप सभी लोग जो सुन रहे हैं उस तरफ अपनी जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं, वो आप लोग यहाँ तक पहुंचेंगे। एंड बहुत जल्द आपसे मुलाकात होगी, पहले ओरिएंटेशन सेशन में, उसके बाद में क्लास में। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो एक मोमेंट पे या एक घंटे के या दो घंटे के अंदर नहीं समझाई जा सकती, through out the journey parallel में चलते चलते समझाई जाएगी। बातें करेंगे, पढ़ाएंगे। जर्नी डिफिकल्ट है, लंबी है, बट साथ में है। ऐसा नहीं है कि हम लोग घर पे बैठ के फोन करते बेटा तू पढ़ ले अब देख लेना अपना, <laughs> ऐसा नहीं है। साथ में खड़े रहेंगे।
अगले साल के एडवांस तक साथ में।
हाँ, अगले साल के एडवांस तक साथ में है, ठीक है। घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। टीम आप देख ही रहे हो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। किसी से भी पंगा लिया जा सकता है, ठीक है। चलिए लो सर।
राजवंत सर आपके दो शब्द।
हाँ नहीं सर, दो शब्द बहुत हो गए।
नहीं नहीं, बस मैं, मैं ये बहुत बहुत हो गए, दो शब्द, दो शब्द बोल बोल के आप लोग भी बेटा, बस मैं यही बोलूँगा कि Batch स्टार्ट होने से पहले ये पंद्रह दिन आप बर्बाद मत करिएगा, ठीक है। कुछ ना कुछ जो भी आपको आता है अच्छे से पढ़ाई करते रहिएगा और हम लोग बहुत जल्द Batch में मिलेंगे, बेसिक से ही सारी चीज़ों को पढ़ाएंगे, ठीक है। बट हाँ, एक चीज़ मैं आप सभी लोगों को बोलूँगा कि बेसिक से रहेगा, लेकिन यस बेसिक्स पे जितना टाइम स्पेंड करना है वो हम डिसाइड करेंगे। ऐसा नहीं कि एक बेसिक चीज़ को पकड़ ले उसको एक घंटे समझा रहे हैं, जो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में होता था। बेसिक सारे टच होंगे, लेकिन यस उसका टाइम हम डिसाइड करेंगे, क्योंकि हमें पता है आप स्टार्टिंग में बोलोगे और मिड में भी बोलोगे सर नहीं सर हमारे कंफर्ट के हिसाब से चलो, बाद में आपको दिक्कत आएगी जब सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। तो हमारा सबसे पहला टारगेट है सिलेबस कंप्लीशन, फिर हमारा रिवीजन, फिर हमारा एडवांस, लेकिन एडवांस स्टार्टिंग से रहेगा, ठीक है। तो इस चीज़ का कोई वो, वो नहीं होना चाहिए, प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए।
पंकज सर तीन शब्द।
और तीन शब्द, तीन शब्द में तो मैं बस यही कहूंगा कि पहला शब्द जो अभी इतने दिन बचे हैं आपके, है ना, तो इस समय को आप यूज करो। और दूसरा ये है कि क्लास में आओ तो जो बताया जाए, जो टीचर्स आपको बताएं उनको फॉलो करो। और तीसरा ये है कि डरना बिल्कुल नहीं है, हम सभी लोग आपके साथ में हैं और एकदम एंड तक साथ में रहेंगे, है ना। और इस बार क्या होने वाला है सर?
तूफान आने वाला है।
तूफान आने वाला है इस बार, इस बार रिजल्ट का तूफान आने वाला है।
तूफान बोले तो फैजल सर आपकी बातें सुन के सर हम भी मोटिवेट हो जा रहे हैं एकदम।
सर बहुत बातें हो गई, अब बस एक बात और बोलूंगा कि आ, आ, मंजिलें उनको नहीं मिलती जिनके ख्वाब बड़े होते हैं, मंजिलें उनको मिलती हैं जो जिद पर अड़े रहते हैं।
एनर्जी से बोलते हैं, मजा।
तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर जम के कोशिश की जाए तो जो भी प्लानिंग की गई है वो सब सक्सेसफुल होगी। और बस तुम लोग थोड़ा सा कोशिश करो और देखते हैं, आप बीच बीच में कुछ भी चीज़ें होंगी हम लोग आपस में बातचीत भी करते रहेंगे। तो आप, क्योंकि ये Batch ऐसा बनाया गया है जिसमें मुझे ऐसा लगता है कि बहुत फेस टू फेस बातें हो रही हैं, बीच बीच में हम लोग जूम के थ्रू कनेक्ट भी होंगे। तो और ये भी एक अच्छा ऑप्शन है तुम लोग के लिए हम सबसे बात करने का। हम भी देखेंगे वो कौन से बच्चे हैं जो रेगुलर हैं, जो अच्छा रिजल्ट ला रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो नॉर्मली इस Batch में बहुत ज़्यादा सोच के इंट्रोड्यूस की गई हैं। आसान नहीं है इतना, लेकिन फिर भी कोशिश की जा रही है और कोशिश करेंगे। तो अगर तुम लोगों ने कोशिश की और मेहनत की तो हमें लगता है बहुत अच्छा रिजल्ट इस Batch से लाएंगे। हम सब लोगों का ख्वाब ज़रूर है कि अब मुझे, मैं अपने बारे में बता सकता हूँ, हमारा पढ़ाया हुआ या मेरा पढ़ाया हुआ कोई भी बच्चा अब तक टॉप टेन में नहीं आया JEE के अंदर। तो मेरा फिर से यही सपना होगा जो पिछले कई सालों से ढूंढ रहा हूँ कि टॉप टेन में कोई तो बच्चा मिले। तो उम्मीद करते हैं इस बार इस बैच से कोई ना कोई बच्चा टॉप टेन में जरूर रिजल्ट ला के दिखाए।
सर, डोडी सर, पांच सब।
रोडी सर पांच छह।
<laughs> पांच ज्यादा हो गए। तो आ, यही है यार बच्चों, काफी सारी बातें हो गई, सारी चीजें, अब कुछ बचा नहीं है ना बताने को कि आप ये कर लो वो कर लो। आप एक ही चीज कॉन्फिडेंस लेके आओ बैच में और अपने दिमाग से ना बहुत सारी चीजें हटा के आओ, ठीक है। एकदम फ्री माइंड आओ क्लास में, और ये जो टीचर्स की आपके सामने टीम है इस पर विश्वास करके आओ, है ना। बाकी सारी चीज अच्छी होगी बैच में, हम लोग पूरी जान लगाने के लिए तैयार हैं, है ना। और वो आपके एंड पे, इस, इस वाले एंड से कभी फील नहीं होगा कि यार टीचर का एफर्ट थोड़ा कम आ रहा है। हाँ, वो चीज आप अपने एंड पे हो सकता है कि आप, आपको लगे कि मैंने ये चीज करनी थी, मैं वो नहीं कर पाया, तो उस चीज के लिए आप लोग अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देने के लिए अगर तैयार हो तो जैसा सर ने कहा टॉप टेन में रैंक जरूर आपको इस बैच से मिलने वाली है।
चलो सर,
ठीक है सर, गुड नाइट एवरीवन,
ठीक,
बाय बाय bye bye.
सो जाओ, bye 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 bye.
bye bye, love you all.
Bye bye.